Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak, Unacademy का टॉप एजुकेटर। आपके साथ लेके आया हूँ themes in Indian history part one और हम लोग डिस्कस कर रहे थे बुद्धिज़्म और बुद्धिज़्म के तहत मैं आपको बता रहा था बुद्धिस्ट architecture. आप में से जो भी विद्यार्थी इस प्लेटफॉर्म के ऊपर नया नया जुड़ा है उन सब के लिए मेरा एक ही अभिप्राय होगा। वो पहला ये होगा कि आप पिछले क्लासेस को देखते रहिएगा, please go and watch the previous sessions as well, क्योंकि मैंने पिछले क्लासेस के अंदर बुद्धिज़्म क्या है, बुद्धा की स्टोरी कैसी है और बेसिकली बुद्धिस्ट architecture के तहत स्तूप का महत्व क्या है वो काफ़ी डिटेल के अंदर समझाया हुआ है। आज फिर से उसी को ही कंटिन्यू करते हैं। Thank you very much for your comments and thank you very much for your acknowledgement. I appreciate कि आप हमको इस तरह से सपोर्ट करते हैं and it it also motivates us to bring the finest of the analysis जो आप एनसीईआरटी से कर सकते हैं, है ना। तो ये फाउंडेशन कोर्स है आप सभी के लिए। आप जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ रहे हैं ऑन दी यूट्यूब प्लेटफॉर्म, और इनफैक्ट मैं कहूँगा कि इंडिया का बिगेस्ट एजुकेशन रिवॉल्यूशन है अनअकैडमी, जहाँ पे मैं और मेरे साथीगण, मेरे जैसे बहुत सारे और भी एजुकेटर्स हैं जो आपके UPSC सिविल सर्विसेज का सपना पूरा करने के लिए बहुत ही जी जान से मेहनत कर रहे हैं। तो आपका फिर से स्वागत करूंगा। आप में से जो भी विद्यार्थी हम लोग के साथ नहीं जुड़ा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, आप मेरी प्रोफाइल को जाके फॉलो करिएगा ऑन दी अनअकैडमी प्लेटफॉर्म। फ़ायदा ये होगा कि you will be able to watch my free classes on the Unacademy platform. इसके साथ साथ मेरे और भी जो कोर्सेज होते हैं वो भी आप एक्सेस कर पाओगे। शुरू करने से पहले आपको थोड़ी बहुत अनअकैडमी के बारे में इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा। वहाँ पे हमारे पेड कोर्सेज चलते हैं, सब्सक्रिप्शन वाले। अभी history ऑप्शनल का एक course we have already started. In fact we have also running the course on the modern history GS as well. और बाकी मेरे साथ बहुत सारे एजुकेटर्स हैं, इनके क्लासेस भी आपको यहाँ पे एक्सेस मिल जाएंगे। तो आपकी जो UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी है वो फाउंडेशन से अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म के ऊपर होगी। इनफैक्ट अगर आपको अनअकैडमी की तैयारी करनी है, मैं कहूँगा सिविल सर्विसेज की तैयारी करनी है, तो आप एवरी संडे कॉम्बैट के अंदर पार्टिसिपेट करिए। जैसे कल, मतलब yesterday only we had a combat Sunday को, और अभी नेक्स्ट संडे होगा ग्यारह बजे, है ना। तो every Sunday we have got a combat 56 question in 60 minutes, और उसमें history, आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस मैं भी सेट करता हूँ। फ़ायदा यही होता है कि ये कॉम्बैट में अटेंड करने से आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन की इनफैक्ट है ना अपॉर्चुनिटी भी मिलती है अगर आप अच्छा रैंक लेके आते हो कॉम्बैट के अंदर, क्योंकि ये लाइव टेस्ट है, लाइव क्वीज होता है, इसका वहाँ पे ही आपको आंसर देना पड़ता है। आपके साथ बहुत सारे और भी कैंडिडेट्स होते हैं जो ये कॉम्बैट के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, and there are multiple gift which are actually given by the Unacademy by participating into the combat, है ना। बाकी सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है। अभी हम लोग दो महीने का सब्सक्रिप्शन भी दे रहे हैं, क्योंकि प्रीलिम्स के लिए जिनको रिविजन करना है, क्रैश कोर्सेज में पार्टिसिपेट करना है, आप ज़रूर से हमारे साथ जुड़ सकते हो। इनफैक्ट 28 तारीख तक, till the twenty eighth of August, we have got some finest offer for GS and optional combo subscription.
अगर आप सब्सक्रिप्शन प्लान कर रहे हो तो मैं कहूँगा कि जीएस ऑप्शनल दोनों का साथ में लीजिए, क्योंकि आपको फ़ायदा मिलेगा। 49,680 के अंदर पूरी की पूरी अवेलेबिलिटी है। 28 तारीख के बाद इसकी फ़ीस 51,000 हो जाएगी। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ये कोड को यूज़ करना है PNLIVE, जिससे आपको 10% ऑफ भी मिल जाएगा और साथों साथ आपकी अनअकैडमी के साथ एंट्री हो जाएगी और मैं आपके साथ जुड़ जाऊंगा, ठीक है। तो मोस्ट वेलकम है आपको प्रीलिम्स की, मेंस की, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज इसके अंदर से अवेलेबल होगी। इसके अंदर से एक पूरी की पूरी बुक की सेट अवेलेबल होगी जो अनअकैडमी आपको अवेलेबल करवा के देगा, and it's got a very finest of material as well. तो आप इसको भी अटेंड कर सकते हो। बाकी अगर आप सब्सक्रिप्शन में जीएस के साथ साथ आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन चाहते हो तो ये भी ले सकते हैं। आइकॉनिक में फ़ायदा यही है कि आपको एक डेडिकेटेड मेंटर मिलेगा, एक ऐसा मेंटर जो आपको हेल्प करेगा in your day to day preparation, आपकी जो भी क्वेरीज होगी, और टीचर के रूप में तो मैं रहूँगा ही। तो आइकॉनिक में फ़ायदा ये है कि आपको मेंटरशिप मिलती है, इंडिविजुअल गाइड मिलता है, क्योंकि ऑनलाइन आप कहीं पे दूर बैठे होगे, आपको पीयर प्रेशर नहीं होगा, तो एट टाइम्स आप भटक ना जाओ, इसके लिए आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है। बाकी प्लस सब्सक्रिप्शन तो आपके पास अवेलेबल रहेगा ही, तो आप आइदर और में से एक प्लान कर सकते हो। आप में से जो भी विद्यार्थी जो कॉलेज के अंदर है, फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, they can plan out the iconic subscription as well and get 1 और 2 ईयर ऑफ सब्सक्रिप्शन। एक या 2 साल का सब्सक्रिप्शन लीजिएगा। ईएमआई फैसिलिटी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, ये कोड को यूज़ करिएगा and get the maximum discount. बाकी ऑप्शनल की डेडिकेटेड सब्सक्रिप्शन लेनी है तो वो भी ले सकते हैं, पर मैं तो आपको वही कहूँगा कि जीएस ऑप्शनल दोनों की साथ में लीजिए, क्योंकि कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज आपका हो पाएगा। इनफैक्ट हमारी बैचेस आप अटेंड कर पाओगे, आपको फ्री की टेस्ट सीरीज देखनी है तो वो भी देख पाओगे, और साथों साथ हमारे पेड कोर्सेज में आना है तो वो भी आप अटेंड कर पाओगे, है ना। 11 अगस्त से, मतलब अभी 10 दिन हुए हैं, we have started off with a modern history course. It's a very comprehensive course, है ना, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री। तो करीबन 80 आवर्स के आसपास मैं करवाने वाला हूँ, जहाँ पूरा आधुनिक भारत का इतिहास इसके अंदर से कवर करवाऊंगा। मोस्ट वेलकम है, आप इसको अटेंड करिए, you will enjoy the preparation as well, और बहुत ही अच्छी तरह से आप यहाँ पे मॉडर्न हिस्ट्री को समझ पाओगे। एंड ये कोर्स की खासियत ये है कि ये प्रीलिम्स के पहले ही खत्म हो जाएगा, it will be over before the prelims examination as well. खैर, तो बहुत सारी बैचेज है, बहुत सारे टीचर्स है, इनफैक्ट इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर है मृणाल सर, उनके साथ हमारी कंबाइंड बैचेस चल रही है, तो आप इसको भी अटेंड कर सकते हो। बाकी हमारे फ्री क्लासेस देखने हो तो मेरी प्रोफाइल को फॉलो करिएगा, उसके अंदर आपको लिंक मिलेगी स्पेशल क्लास की, इसको देखिएगा। ये स्पेशल क्लास मैंने बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर करवाया है, खाली आपको ये कोड डालना है, ये कोड डालने से ही आपकी स्पेशल क्लास की वीडियो एक्सेस हो जाएगी, ठीक है। तो मोस्ट वेलकम है आप ही को। चलिए हम लोग चलते हैं आगे और समझने की कोशिश करते हैं the stupa traditions in India, है ना। तो हमने आपको पिछले क्लास के अंदर स्तूप ट्रेडिशंस के बारे में बहुत डिटेल में पढ़वा दिया है। एक्चुअली आज मैं आज बात करने आया हूँ स्तूप ट्रेडिशंस के रिलेटेड क्वेश्चंस की, कि भारत के इतिहास में जो स्तूप निर्माण होने शुरू हुए अलग अलग राजाओं के द्वारा बने हैं, उसमें अलग अलग प्रकार की डिज़ाइंस आई है, अलग अलग प्रकार की मेथडोलॉजी निकली है। अब इसमें से UPSC ने क्वेश्चंस क्या पूछे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली जब आप इतना सारा प्रश्न या इतनी सारी टीचिंग ले रहे हो, यहाँ से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, बहुत ही एनालिटिकल वे के अंदर एनसीईआरटी करवा रहा हूँ, तो दूसरा एक सवाल ये भी आता है कि सर इसमें से कॉस्ट बेनिफिट कितना होगा। अब देखिए, ये पहली बात तो कॉस्ट बेनिफिट का जो फंडा है वो UPSC में कभी-कभी लागू होता भी है, कभी-कभी नहीं भी होता है, क्योंकि कुछ चीज़ें पढ़ने की बहुत आवश्यकता होती है सिवाय कि उसकी एग्जाम में सीधा रेलेवेंस ना हो। सीधा मतलब वहाँ से सीधा क्वेश्चन ना आए, पर आपकी अंडरस्टैंडिंग में आपको बहुत हेल्प कराएगी। इनफैक्ट आप अगर इसको अच्छी तरह से करोगे तो आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, जो आप चीज़ों को समझ रहे हो कॉम्प्रिहेंसिवली, वो कॉम्प्रिहेंसिवली पिक्चर बनाने के लिए आपको बहुत मदद करेगी, है ना। तो इसके लिए आपको ये स्तूप को मैंने आपको डिटेल में पढ़ा है, क्योंकि ये पूरी बुद्धिज्म की फाउंडेशन ही इसी के साथ जुड़ा हुआ है। और UPSC ने इसको लेके फिर प्रश्न भी वैसा ही पूछा है। The question actually was asked by the UPSC on the stupa traditions. मैंने आपको पिछले क्लास में ये सांची के स्तूप की कहानी बताई थी और बताया था कि ये स्तूप का निर्माण कैसे हुआ, अलग-अलग लोगों के द्वारा बनाया गया था, है ना। तो आप याद करोगे तो आपको ये सब पॉइंट्स हमने डिस्कस करवा दिए हैं। आज मैं सीधा-सीधा वही स्लाइड के ऊपर चला जाता हूँ, क्योंकि मुझे आपको वो स्तूप ट्रेडिशंस की जो बात है, बुद्धिज्म की जो स्टोरी है, उसी के ऊपर लेके जाना है। और आपको क्वेश्चन क्या पूछा है उसके बाद मैं आपको वापस लेके आऊँगा कि स्तूप की कहानी कैसे चलती है और स्तूप को किस तरह से डेवलप किया गया है, ठीक है ना। तो आप देखने की कोशिश करिए, आपको क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है the early Buddhist stupa art. आज आप क्या करोगे, आप एक ब्लैंक पेज लोगे और ब्लैंक पेज लेके आप इवेंचुअली इसके ऊपर डिस्कस करेंगे सर, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा गया the earliest Buddha stupa art, है ना। तो बुद्धिज्म को लेके जो स्तूप आर्ट की शुरुआत है अर्ली है। अर्ली का मतलब है प्रारंभिक, मतलब बुद्ध के मृत्यु के करीबन 100-150 साल के बाद जो स्तूप ट्रेडिशंस की शुरुआत हुई उसको पूछा गया है। While depicting the folk motif, मतलब वो लोक परंपराओं को और लोक कलाओं को दर्शाता है सर, ठीक है। पहला क्वेश्चन। एंड नैरेटिव्स, नैरेटिव्स का मतलब क्या है कि इसमें जो जातक कथा है उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, क्योंकि बेसिकली जो नैरेटिव्स है बुद्धिज्म के बुद्धिस्ट लिटरेचर के पार्ट है। Successfully expounds the Buddhist ideals, वो बुद्ध के सिद्धांतों के भी दर्शाता है। मतलब स्तूप आर्ट में तीन चीजें यहाँ पे कवर की जाती है। कोई भी सामान्य स्तूप होता है, सामान्य स्तूप के अंदर जब हम लोग एनालिसिस करते हैं तो there are three things that is covered. Okay, पहला है कि फोक आर्ट को कवर करता है। फोक आर्ट का मतलब है लोक कला, जहां पे कॉमन मैन ने अलग अलग चीजें बनाई थी। अब फोक आर्ट कहाँ पे आया था, याद करिए सर पिछले क्लास को। तो हमने जब आपको स्तूप आर्ट के बारे में पढ़ाया था और मैंने आपको स्तूप का सिग्निफिकेंस बताया था, तो पहला बताया था कि व्हाट इज stupa, याद आया कि नहीं आया। इसके बाद मैंने आपको सेकंड पॉइंट के अंदर बताया था वाई stupa, है ना। तो बुद्ध की आनंद के साथ जो चर्चा हुई थी महापरिनिर्वाण सूत्र के अंदर, तो इसमें ये सब बातें हुई थी। उसके बाद आप याद करोगे तो मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि स्तूप का जो निर्माण है, जो स्ट्रक्चर है, वो स्ट्रक्चर एक्चुअली ग्रेजुअल डेवलपमेंट के रूप में था सर, ठीक है। और इनफैक्ट मैंने आपको ये भी बताने की कोशिश की थी कि स्तूप का जो निर्माण हो रहा है उसमें एक प्रश्न आ रहा था, हु बिल्ट द stupa, है ना, किसने बनाया था। तो कहानी क्या है कि स्तूप कोई एक व्यक्ति ने नहीं बनाया था। हमने आपको पिछले क्लास में बताया भी था कि स्तूप का जो निर्माण है उसमें कॉमनर्स मतलब सामान्य व्यक्ति का भी रोल प्ले है, स्तूप के निर्माण में राजाओं का भी रोल प्ले है। We had discussed in the previous session, अगर आप याद करोगे। और इनफैक्ट मैंने आपको ये भी बताने की कोशिश की थी कि स्तूप के निर्माण में जो भिक्षु भिक्षुनी है, गिल्ड है, श्रेणी है, उनका भी योगदान है। तो जब हु वाला प्रश्न आता है तो we find multiple peoples will be making the stupa. अब किंग्स ने भी बनाया है, आप देखोगे तो जो मॉन्क्स थे उनके द्वारा भी बनता है। हमने आपको बताया था कि कॉमनर्स के द्वारा भी बना जाता है। कॉमनर्स का मतलब है सामान्य व्यक्ति सर, ठीक है। और साथ साथ हमको पता चलता है गिल्ड्स के द्वारा भी बनता है। अब प्रॉब्लम ये था कि जब अलग अलग व्यक्ति ये स्तूप का निर्माण करवा रहा है, जैसे सांची के स्तूप में चार पांच लोगों का योगदान है, मतलब चार पांच समुदायों का योगदान है, और नंबर्स तो बहुत सारे मिलते हैं। अब सामान्य व्यक्ति अलग अलग गांवों से बिलोंग कर रहा है, every person belongs to different places, right. राजा का खुद का अपना राजवंश चल रहा है, जैसे सातवाहन डायनेस्टी ने बनाया है, अशोक ने बनाया है, शुंग के अंदर अग्निमित्र बनवा रहा है, ठीक है। मॉन्क्स भिक्षु भिक्षुनी है। अब बुद्धिज्म में क्या होता है कि भिक्षु भिक्षुनी तो थे, बट इनके छोटे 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 संघ हुआ करते थे, they had their own orders. तो इनके जो अलग अलग संघ चल रहे हैं, ऑर्डर्स चल रहे हैं, उसमें भी इनफैक्ट आपको ट्रेडिशंस दिखेंगे, उनकी भी फोक ट्रेडिशंस है। और बेसिकली गिल्ड्स मतलब जिसे हम लोग श्रेणी कहते हैं। तो कहानी क्या है कि they are very different people sir, समझे कि नहीं समझे। And this different sections of people, समझने की कोशिश करिए, all this different sections of the people they will have the different ideology. So because they have the different belief, they have the different ideology, ये सब के सब क्या होंगे, this will be reflected in the stupa art. ये सब के सब स्तूप आर्ट के अंदर आएंगे। तो कहानी क्या है, आपको जो प्रश्न के अंदर पूछा गया है वो पूछा गया है कि early Buddhist stupa art while depicting the folk motif, ये फोक मोटिव को दर्शाता है। ये फोक मोटिव को क्यों दर्शाता है, क्योंकि उसके पीछे का कारण आप देखोगे तो इसमें खास करके जो कॉमनर्स की बातें हैं, क्योंकि कॉमनर्स ने जो भी चीजें सोची थी बुद्ध के बारे में वो सब स्तूप के अंदर दर्शाने की कोशिश की गई है। या आप देखोगे गिल्ड्स के द्वारा, गिल्ड्स का मतलब है कि जो श्रेणी बनती थी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस थे, मर्चेंट ऑर्गेनाइजेशंस थे, इनके द्वारा जो चीजें बन रही है दोस्तों, उनका स्तूप निर्माण में बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि वो अपनी विचारधारा डाल रहे हैं। जैसे आज की तारीख में आप देखोगे, मुझे कोई कहेगा कि Pratik Nayak आपको एक मॉन्यूमेंट बनाना है और उसमें एक आपको एक कार्विंग करानी है, एक बहुत बढ़िया से डिज़ाइन बनवानी है स्कूल के ऊपर। अब मैं सोचूंगा कि अच्छा स्कूल का मॉन्यूमेंट बनाना है, स्कूल की एक बिल्डिंग बनवानी है, तो what I will carve out, मुझे अगर कोई कहेगा कि you have the liberty to carve out any kind of image, तो हो सकता है कि मैं कोई बुक की इमेज कार्व आउट करवा दूँ। I might carve image of a book. तो मैं कहूँगा कारीगरों से एक काम करो कि एक बढ़िया सी किताब लो और किताब खुल रही हो और उसमें से ज्ञान निकल के आ रहा हो, कुछ वैसी क्रिएटिविटी को पोर्ट्रे करवाइए, क्योंकि मैं शिक्षक हूँ। तो उस टाइम पे उस उस टाइम पे अंदर भी जो लोग थे उनकी जो विचारधाराएं थी वो सब फोक कल्चर के रूप में थी। तो ये कॉमनर्स थे, गिल्ड्स थे, they were belonging to different sections of the society, they had their own ideology. तो इन्होंने जब स्तूप बनवाया, इन्होंने जब स्तूप बनवाया तो अपने विचारों को यहाँ कैद कर दिया सर, ठीक है। नैरेटिव्स को, नैरेटिव्स का मतलब है बुद्धिज्म को लेके जो लिटरेचर है, बुद्धिस्ट लिटरेचर। अब बुद्धिस्ट लिटरेचर को कैरी करने का काम किसने किया था? Who actually carried the art of Buddhism sir, ठीक है। That was the bhikkhu and bhikkhuni. अब भिक्खु भिक्खुनी इनफैक्ट आप याद करिए कि क्या स्तूप निर्माण के अंदर अपना योगदान दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं सर, ठीक है। तो मैंने आपको कल के क्लास के अंदर बताया था, क्योंकि इसमें आपकी जो जातक स्टोरीज है, कौन सी है, जातक स्टोरीज है, they also played a very important role, है ना। तो स्तूप के निर्माण में आप देखोगे तो ग्रेजुअल डेवलपमेंट हो रहा है। The stupa is actually developing in a very gradual way, turn by turn, धीरे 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 आपको नैरेटिव्स दिखेंगे, इसमें अलग अलग कथाएं आएगी, वो ऐड होगी। और उसके बाद बुद्धिस्ट के आइडियल्स आपको दिखेंगे। अब बुद्धिज्म के आइडियल्स का मतलब है द टीचिंग्स ऑफ बुद्धा। अब टीचिंग्स ऑफ बुद्धा आप समझने की कोशिश करिए कि that was carried out by the Sangha and the king as well. तो ये संघ के द्वारा कैरी किया गया था और बहुत सारे राजा थे, जैसे अशोक भी हुआ करता था। तो वो लोग ने बेसिकली बुद्ध के टीचिंग्स को स्तूप के अंदर निर्माण किया। इसके लिए जो स्तूप पहले छोटा हुआ करता था, याद करिए मैंने आपको बताया था कि इनिशियली स्तूप की डिजाइन इतनी हुआ करती थी, ओवर पीरियड ऑफ टाइम ये स्तूप की साइज बढ़ जाती है, उसको एक प्लेटफॉर्म पे बनवाया जाता है, उसके ऊपर तीन छत्र ऐड किए जाते हैं, फिर आजू बाजू में बाउंड्री बेट बन जाती है, फिर गेट्स बन जाते हैं सर, है ना। बहुत सारी चीजें ऐड हो रही है, multiple things are adding up in the stupa. ये मल्टीपल थिंग्स एडिशन, इसके पीछे का कारण ही ये है सर। तो पहली चीज आपको स्तूप के अंदर पता चल जानी चाहिए कि ये जो फोक मोटिव है ये स्तूप आर्ट का एक प्रकार है। और फोक मोटिव स्तूप आर्ट का प्रकार क्यों है? क्योंकि जो लोगों ने बनाया था उन्होंने अपनी विचारधारा स्तूप के ऊपर थोपने की कोशिश की है या उसको पोर्ट्रे करवाने की कोशिश की है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपको सर? ठीक है, मैं आपको इसके पीछे का आइडियोलॉजिकल बेसिस बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए कोई भी इमारत बनती है, कोई भी बिल्डिंग बनता है, everything has a philosophy behind that.
आप जब तक उसकी फिलोसफी को नहीं समझोगे, आप जब तक उसकी फाउंडेशन को नहीं समझोगे, तो आपको लगेगा कि अच्छा ये बिल्डिंग ऐसे ही बनवा दिया गया। नो नो नो, एवरी इमारत, कोई भी इमारत है, कोई भी बिल्डिंग हो, कोई भी मॉन्यूमेंट होगा, आज की तारीख में भी होगा, आप आर्किटेक्ट को पूछोगे तो आर्किटेक्ट कहेंगे कि नहीं, this is the ideology behind the structure, ये स्ट्रक्चर बनवाने के पीछे ये आइडियोलॉजी है। तो स्तूप में तो अलग-अलग लोगों ने कंट्रीब्यूट किया था, एक ही स्तूप को अलग-अलग लोगों ने बनवाया था सर, समझे कि नहीं समझे? And this is one of the reasons आपको इसके बारे में पूरा फाउंडेशन पता होना चाहिए कि स्तूप की कहानी क्या है सर, ठीक है। तो याद रखेगा कि ये जो स्तूप है ये ग्रेजुअल डेवलपमेंट हुआ, और ग्रेजुअल डेवलपमेंट के अंतर्गत हमको पता चलता है कि इसमें अलग-अलग पार्ट्स ऐड होते हैं सर, ठीक है। तो पहले मैं आपको स्ट्रक्चर ऑफ द स्तूप को समझाने की कोशिश करूंगा। I try to explain you the structure of the stupa, है ना। Stupa, the Sanskrit word meaning a heap, heap का मतलब एक mound, originated as a simple semi circular mound of the earth and later called as अंडा। अब आप देखने की कोशिश करिए, पहले एक छोटा सा टिल्ला हुआ करता था जिसमें बुद्ध की अस्थियां रखी जाती थी, but over a period of time ये अंडा के रूप में डेवलप हुआ है। एक्चुअली इसको हम लोग अंडा के रूप में पहचानते हैं। अभी मैं आपको एक इमेज दिखाऊंगा, आपको पूरा पिक्चर क्लियर हो जाएगा सर, ठीक है ना। Gradually it evolved into more complex structure balancing the round and the square shapes. उसके बाद क्या होता है कि इसके नीचे एक प्लेटफॉर्म बन गया सर, ठीक है ना। Above the anda was the harmika, a balcony like structure that represented the abode of the gods. मतलब आप देखोगे तो ये जो है इसको हर्मिका कहते हैं, याद रखिएगा, this is known as harmika. और ये भी लेटर एडिशन है, ये पहले नहीं हुआ करता था, पहले इतना ही हुआ करता था सर, ठीक है। So initially the stupa was like this only, ये उसका प्लान है बाय the way sir, ठीक है ना। This is the plan view. Plan समझ में आता है कि नहीं आता है? कोई भी चीज़ को ऊपर से देखते हैं तो कैसा लगेगा, गोल था ना, सर्कुलर आकार था, इसके लिए उसको टॉप व्यू देखते हैं। तो आप में से जिसने इंजीनियरिंग पढ़ी होगी तो इंजीनियरिंग में ये टॉप व्यू करके एक पॉइंट आता है। I still remember जब हम पहली दफ़ा इंजीनियरिंग ग्राफिक्स करके एक सब्जेक्ट फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़े थे, और वो शायद मेरा इंजीनियरिंग का पहला या दूसरा दिन था, और उसमें इंजीनियरिंग ग्राफिक्स के जो हमारे टीचर आए पढ़ाने, फैकल्टी कहते हैं उसको इंजीनियरिंग के अंदर, तो उन्होंने आके top view, plan view, side view, है ना, बॉटम व्यू करने की बात शुरू कर दी, और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये महोदय क्या कहना चाहते हैं सर, ठीक है। तो बहुत ही जटिल परिस्थिति थी। फिर उन्होंने समझाया थोड़ा बहुत आधे घंटे के बाद कि कोई भी चीज़ को देखने का नज़रिया देखिए कि से फॉर एग्जाम्पल ये आपको देख रहा है तो यहाँ से देखोगे तो कैसे लगेगा, यहाँ से देखोगे तो कैसे दिखेगा, यहाँ से देखोगे, ऊपर से देखोगे तो ये कैसे लगेगा, है ना। तो आप इमेजिन करिए, तो स्तूप जो है, ये स्तूप ऊपर से देखोगे तो गोल दिखेगा ना आपको sir, you will not find, ये तो साइड से दिख रहा है, this is the side view. ये इसको काट दोगे, सेक्शन बोल दोगे तो भी चलेगा, पर मैं साइड व्यू ज्यादा बोलूंगा, खैर इसके इंटरप्रिटेशंस में नहीं जाएंगे सर, ठीक है। तो इसको हर्मिका कहा गया है, this is called as harmika sir, ठीक है। इनफैक्ट ये हर्मिका का अपना इंपॉर्टेंस आपको यहाँ से दिखेगा। Arising from the harmika, a mast called as the yashti, often surrounded by the chhatri or the umbrella was there. मतलब आप देखोगे तो आपको यहाँ से एक आपको छोटी सी लाइन दिख रही है, दिख रही है आपको, उसको यष्टि कहा गया है। This line has called as yashti. और इसके आजू बाजू में आपको तीन छतरी दिखेगी सर, है ना। इसके आजू बाजू में आपको तीन छतरी दिखेंगी जिसे हम लोग कहते हैं त्रिछत्र। त्रिछत्र एक्चुअली तीन लाइन से कोई भी स्तूप के ऊपर आपको दिखेगी। जैसे ये हर्मिका है, हर्मिका के ऊपर से एक यष्टि निकलती है और आपको तीन लाइन ऐसी दिखेगी सर, है ना। तो एक्चुअली ये बुद्ध के तीन टीचिंग्स को दर्शाता है, बुद्धा, धम्म और संघ को। ये क्या दर्शाता है? It shows the three teachings of Buddha और इसी को ही तीन छत्र कहते हैं सर, ठीक है। ये जो स्ट्रेट लाइन निकलती है उसको यष्टि के रूप में पहचान गया है, इसको हर्मिका के रूप में पहचाना गया है सर, ठीक है। इसको क्या कहा गया है? This is known as actually the अंडा। अंडा क्यों? क्योंकि ये सेमी सर्कुलर या एक स्पेरिकल शेप के अंदर है इसके लिए सर, ठीक है। Around the mound was a railing separating the sacred space from the secular world. मतलब ये जो आपका मट्टी का ढेर बना है इसके आजू बाजू में फिर रेलिंग बनती है क्योंकि लोग आ ना जाए और उसको एक सेपरेट स्पेस के रूप में डेवलप किया जाए। और इसी के अंदर से हमको पता चलता है कि सांची और भरहुत जैसी जगह जो किसने बनाई थी सर, आपको पता चलेगा कि अशोक और उसके बाद आपका अग्निमित्र जैसे जो लोग थे इनके द्वारा इसका निर्माण किया जाता है आगे फर्दर में। Were plain except for the stone railings. अब देखिए ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा प्रीलिम्स के अंदर से। आपको पूछेगा कि इनमें से कौन सी जगह के ऊपर जो डेकोरेशन है वो किया गया है सर, ठीक है। तो सांची के स्तूप की खासियत ही ये है, अभी मैं आपको फोटो दिखाता हूँ। The Sanchi stupa is significant is because क्योंकि यहाँ सांची के स्तूप के अंदर जो रेलिंग है वो बहुत ही प्लेन है, आ, मतलब रेलिंग है, डेकोरेटेड है, बाकी सारा पोर्शन प्लेन आपको मिलेगा सर, ठीक है ना। Which resembled a bamboo fence or a wooden fence and the gateways which were richly carved installed at the four cardinal points. मतलब इनके आजू बाजू में गेटवे बने जिसे हम लोग क्या कहते हैं, तोरण के रूप में पहचानेंगे सर, ठीक है। Worshippers enter through the eastern gateway, अब ये चीज याद रखेगा, and walked around the mound in a clockwise direction, keeping the mound on the right, imitating the sun's course through the sky. अब आप समझने की कोशिश करिए, आपको बहुत ही इंटरेस्टिंगली यहाँ पे चीजें बोली गई है स्तूप के बारे में और बोला गया है कि इसमें जो स्तूप का जो बीच वाला पोर्शन है, अब आप देखिए यहाँ से आपको चीजें और समझ में आएगी सर, ठीक है। This portion is actually known as अंडा, इसको क्या कहते हैं दोस्तों, अंडा के रूप में पहचानते हैं सर, ठीक है। ये हर्मिका है, आप देख रहे हो ये छोटा सा एक रेक्टेंगुलर बॉक्स है सर, ठीक है। बीच में से जो लाइन चल रही है ना ये वाली, this is known as yashti, इसको यष्टि कहते हैं। और ये जो आड़ी लाइनें हैं, द थ्री हॉरिजॉन्टल लाइंस, इसे त्रिछत्र कहते हैं सर, गेटिंग my point. अब आप देखिए आपको एक प्लेटफॉर्म दिख रहा है, ये प्लेटफॉर्म के आजू बाजू में रेलिंग दिख रही है, can you see the railing over here sir, ठीक है। इनफैक्ट आपको यहाँ पे गेटवे दिख रहा है, इसे हम लोग कहते हैं तोरण। एक्चुअली ये जो तोरण है सांची के स्तूप के अंदर, ये चार है और इसकी एंट्री हमेशा ईस्टर्न साइड से होती है सर, है ना। तो आप ईस्ट से एंटर करोगे, समझ में आया कि नहीं आया आपको? आप ईस्ट से एंटर करोगे और क्लॉकवाइज घूमोगे, you will be actually going a clockwise direction. मैंने आपको बताया ना, यूं करके गोल घूम के आप वापिस आ जाओगे सर, ठीक है। और क्लॉकवाइज घूम के आपका पूरी की पूरी प्रदक्षिणा कंप्लीट होगी, जो नॉर्मली आप देखोगे तो एक सन के साथ भी जोड़ी गई, क्योंकि ईस्ट से लेके वेस्ट तक पूरी की पूरी सनराइज से सनसेट की जो कहानी है वही कहानी आपको यहाँ से दिखेगी सर, ठीक है ना। और east is actually very important क्योंकि इसे ईशान कोण के रूप में पहचानते हैं, it is known as the Ishan angle, है ना। तो आप वास्तुशास्त्र के बारे में थोड़े बहुत जानते होंगे, आप भारत के temple architecture को देखोगे तो even in the temple architecture as well you will find the eastern side is very significant, है ना, क्योंकि ईस्ट के ऊपर से ही आपकी पूरी की पूरी सिस्टम गोल घूमती है सर, ठीक है। तो इन सब का बेसिस आपको पता होना चाहिए, you should know the basis of the eastern side as well. खैर, तो हम लोग वापिस आ जाते हैं कि यहाँ अलग अलग प्रकार के स्तूप बनने की शुरुआत होती है। अब देखिए, याद रखिएगा सर, ठीक है, सांची में और भरहुत के अंदर स्तूप बहुत ही प्लेन थे, है ना। सांची में और भरहुत में स्तूप बहुत ही प्लेन थे। Later, the mounts of the stupas came to be elaborately carved within the niche and the sculptures as Amravati and Shahji ki Deri in Peshawar. अब देखिए, this is very important for us, ठीक है। आपको दो प्रकार के ऑप्शन स्तूप architecture के अंदर पूछे जाएंगे। आपको पूछा जाएगा कि स्तूप के बीच में डिफरेंसेस को आइडेंटिफाई करिए सर, ठीक है। तो हमको क्या पता चल रहा है कि इनिशियली जो स्तूप बने हैं, मैं आपको मैपिंग के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ क्योंकि आपको ज़्यादा समझ में आएगा सर, ठीक है। तो आपको दो जगह दिखती है, एक तो सांची दिखती है एमपी के अंदर और दूसरी आपको भरहौत दिखती है, ये भी आप देखोगे तो एमपी के अंदर ही है सर, ठीक है। इसमें हमको क्या दिख रहा है, प्लेन stupa है। प्लेन स्तूप का मतलब क्या है कि स्तूप के ऊपर ज़्यादा डिजाइन नहीं की गई है, पर रेलिंग्स में आपको डेकोरेशन दिखेगी। क्या दिखेगी? In the railings will find the decoration over here sir, ठीक है। उसकी जगह आप समझने की कोशिश करिए कि नीचे की तरफ चले जाओ, you go to this portion sir, है ना। तो आप अमरावती में चले जाइएगा सर, है ना, you go to Amravati as well sir, ठीक है। ये आप देखोगे तो यहाँ पे शाहजी की डेरी है सर, है। शाहजी की डेरी का मतलब क्या है सर, याद रखेगा कि ये पेशावर के अंदर है, it's in Peshawar, मतलब थोड़ा और इस साइड आ जाएगा। आज के modern day Pakistan Afghanistan border को हम लोग कह सकते हैं। खैर अभी आज की तारीख में अफगानिस्तान में काफ़ी इश्यूज चल रहे हैं, आपने देखा होगा जियोपॉलिटिकल बहुत बड़ा एक बदलाव आया है with the Ghani government falling down and creating a huge crisis, humanitarian crisis as well, and a challenge in the security aspects of the country as well. खैर कभी समय मिला तो अफगानिस्तान के ऊपर बात करेंगे।
So what I was discussing about, मैं आपको बात कर रहा था शाहजी की डेरी। एक्चुअली ये जो शाहजी की डेरी वाला जो स्तूप है ना, ये कनिष्क ने बनाया था। किसने बनाया था? कनिष्क ने। और इसी को ही पेशावर स्तूप के रूप में भी पहचानते हैं। This is known as Peshawar stupa या पुरुषपुर, क्योंकि Peshawar used to be the capital of Kanishka as well. So ठीक है। इनफैक्ट अमरावती जो था ये आपके सातवाहन डायनेस्टी के द्वारा बनाया जाता है in the post Mauryan period sir, ठीक है। अब ये जो अमरावती और शाहजी की डेरी की खासियत क्या है कि इसमें स्तूप को डेकोरेट किया है, स्तूप को भी डेकोरेट किया गया है। और ये डेकोरेशन किसके रूप में हुआ है? बेसिकली आपके फोक आर्ट के रूप में, समझे कि नहीं समझे। और दूसरा आप देखोगे तो जातक कथाओं के रूप में, तो आपको बहुत सारी जातक स्टोरीज दिखेगी और all this Jataka stories are actually carved out on the stupa. ये स्तूप के ऊपर ही कार्व आउट की गई है सर, ठीक है। तो ये दोनों की दोनों जगह याद रखेगा, शाहजी की Dheri in Peshawar which is in Pakistan and Amravati, इन दोनों को डेकोरेट किया गया है सर, ठीक है। तो आपको बहुत सारे ऐसे इंस्क्रिप्शंस दिखेंगे, आपको बहुत सारे इनफैक्ट है ना बेसिस दिखेंगे जहां से हम लोग कह सकते हैं कि स्तूप का जो निर्माण किया गया है वो एक अलग अलग प्रकार की रीजनल वेरिएशंस के साथ मिलेगा। अब मैंने आपको बताया कि स्तूप के अंदर क्या आया है। सबसे पहले एक तो स्टोरीज आपको मिलेगी सर, है ना। स्तूप के ऊपर आपको बहुत सारी कथाएं दिखेगी, स्तूप के ऊपर आपको पॉपुलर ट्रेडिशंस दिखेंगे जिसे हम लोग कहते हैं फोक आर्ट सर, है ना। फोक आर्ट का मतलब क्या है कि लोग जो है अपनी परंपराओं को स्तूप के ऊपर डिफाइन करना चाहते थे, स्तूप के ऊपर डिजाइन करना चाहते थे। आपको ये जो क्वेश्चन है ना दोस्त, ये जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा था ना, कहाँ गया ये वाला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एक्चुअली आप वहां से ही आंसर कर पाओगे। You will be able to answer from the NCERT only, provided you know something that is called as the reading between the lines, है ना। आप लोगों के साथ दिक्कत ये हो रही है दोस्तों कि आप रीडिंग बिटवीन द लाइंस नहीं करते हो। आपके साथ प्रश्न प्रश्न ये होता है कि आप चीज़ों को क्या कहते हैं कि बहुत ही वर्बेटिमली तो लेने की कोशिश करते ही हो, बट उसमें से आप कभी एनालिसिस नहीं निकाल पाते हो, आप उसमें से अपने थॉट्स को रिफाइन नहीं कर पाते हो। आपको लगता है कि किताब में दिया है, हम रट्टा मार देंगे, प्रीलिम्स में आ जाएगा। प्रीलिम्स में वो आएगा कि कंपेरेटिव एनालिसिस करिए नॉर्थ और साउथ के स्तूप का सर, ठीक है। और आपको पूछेगा कि भाई ये सांची और भरहुत के स्तूप का सिग्निफिकेंस क्या है सर, ठीक है। उसके सामने आप देखोगे साउथ के अंदर जो स्तूप बने हैं, अमरावती में स्तूप बना है या शाहजी की डेरी का स्तूप बना है, उसमें स्तूप के ऊपर भी डेकोरेशन है। मतलब आप देखिए अमरावती का स्तूप तो इतना फेमस था कि ब्रिटिश अपने घर पे उठा के लेके चले गए। The Amravati stupa was so famous that the British took it to their own house. Own house का मतलब अपने घर पे का मतलब वही कि they they took it back to England और उसको काफ़ी तोड़ दिया गया क्योंकि वाइट मार्बल से बना था, बहुत ही बढ़िया था सर, है ना।
इनफैक्ट अमरावती के स्तूप को हम लोग महाचैत्य के रूप में पहचानते हैं। The Amravati stupa is known as, also known as Mahachaitya sir, है ना, उसको महाचैत्य के रूप में पहचानते हैं, याद रखिएगा सर, है ना। जैसे सांची के स्तूप को क्या कहते हैं, what do we call as a Sanchi stupa? Sanchi stupa is known as Mahastupa, है ना, हमने आपको पढ़ाया था ना। इसके लिए किताब में भी लिखा गया है ग्रेट stupa, किताब में क्या लिखा गया है, ग्रेट stupa. तो वैसे ही आपको अमरावती से भी क्वेश्चन आ सकता है कि इसका क्या सिग्निफिकेंस है, आपको पॉइंट पता होना चाहिए सर, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन क्या है कि early Buddhist art while depicting the folk motif and narratives, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, successfully expound the Buddhist ideals. अभी ये प्रश्न की जो आगे की बात है उसके ऊपर मैं जा रहा हूँ कि स्तूप के ऊपर बहुत सारी कलाएं मिलेगी, उसमें स्कल्पचर बहुत दिखेगा सर। स्कल्पचर का मतलब है मूर्ति कला सर, ठीक है। अब देखिए स्कल्पचर दो तरह से होता है, एक है इंडिपेंडेंट स्कल्पचर। इंडिपेंडेंट का मतलब है अलग से मूर्ति बनाना। अब जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल की हमने एक मूर्ति बनाई अभी यहाँ पे गुजरात के अंदर, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी हम लोग जिसे पहचानते हैं, वो भी एक स्कल्पचर का पार्ट है। That is also part of the sculpture traditions, क्योंकि इमेज का पार्ट है, इमेज मेकिंग ट्रेडिशंस का है, तो उसमें लोहे है, लोहा है, फिर ब्रॉन्ज से उसका पूरा क्लैडिंग किया गया है, और भी अलॉयज को मिक्स किया गया है सो that उसकी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी रहे, वेदरिंग के सामने टिक पाए, it actually survives against the weather as well, है ना। एंड वेरी फंटास्टिक स्ट्रक्चर जो हमको मिलेगा, पर वो इंडिपेंडेंट है। इंडिपेंडेंट का मतलब क्या है सर, ठीक है, हमको पता चलता है कि ये एक ऐसी स्ट्रक्चर का प्रकार है जिनके बेसिस के ऊपर से हम लोग कह सकते हैं कि मूर्ति बनने की शुरुआत आपको मिलेगी, पर अलग से है सर। कुछ कुछ मूर्ति कला आपको रिलीफ के रूप में दिखेगी। रिलीफ आर्ट का मतलब क्या है, पत्थर के ऊपर ही कार्विंग दिख जाएगा, एक बड़ा सा स्टोन का स्लैब होगा, से फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देख रहे हो सर, ठीक है। So this is actually a relief art, this is an example of relief art. Relief art का मतलब क्या है कि पत्थर के ऊपर कार्विंग आपको दिख रही है। Can you see the carving of the stone on the stone as well sir, ठीक है। In very elaborately minute detailings are there. अब सवाल ये आता है कि इसमें कहानी दिख रही है, इसमें बहुत सारे स्त्री पुरुष बच्चे भी दिख रहे हैं, you you will find small babies as well. अब ये कौन से बेसिस के ऊपर से, क्या इसके ऊपर कोई स्टोरी थी, कोई वार्ता होगी और ये वार्ता के ऊपर से Art Form बना होगा सर, सही कि गलत? ये वार्ता होगी क्योंकि या आर्टिस्ट के दिमाग के अंदर एक विचार आ गया कि चलो कुछ बच्चों को ड्रॉ कर देते हैं या कुछ बच्चों को कार्विंग कर देते हैं, हथौड़ी लेके टकाटक टकाटक शुरू कर दिया होगा सर, ठीक है। तो ये जो रिलीफ आर्ट है ना स्कल्पचर के अंदर, ये बहुत बने स्तूपों के ऊपर, खास करके भारत में जितने भी स्तूप की ट्रेडिशन है, बुद्धिस्ट architecture की ट्रेडिशन है, उसमें आपको ये स्टोरीज इन द स्टोन्स बहुत दिखेंगे। स्टोरीज इन द स्टोन का मतलब कि पत्थर के ऊपर स्कल्पचर ट्रेडिशंस का शुरुआत होना सर, ठीक है। तो स्कल्पचर दो प्रकार से बनते हैं, एक इंडिपेंडेंट, विशेष प्रकार से मूर्ति बनी, जैसे हड़प्पा के अंदर आप देखोगे तो इंडिपेंडेंट Art Forms बहुत दिखेंगे, जैसे आपने मदर गॉडेस की एक मूर्ति देखी होगी, या हड़प्पा के अंदर ही अगर आपको याद होगा तो एक डांसिंग गर्ल आपको एक मूर्ति दिखती है, वो सब इंडिपेंडेंट है, वो अपने हिसाब से स्थापत्य में अलग है। कुछ कुछ बड़ी सी दीवार होगी, वॉल होगी, वॉल के ऊपर कार्विंग की जाएगी और वो एक्चुअली बहुत टफ होती है क्योंकि इसमें एक मूर्ति नहीं बनती है सर। हड़प्पा में क्या था कि सिंगल मूर्तियाँ मिलती है। आप याद करिए हड़प्पा की architecture को, हमने आपको हड़प्पा के Art Form के बारे में पढ़ाया था जब चैप्टर नंबर वन के बारे में डिस्कस किया था, है ना। तो उसकी खासियत ये थी कि उसमें आपको सिंगल इमेजेस दिखती है, you will find a single images only, but here we see multiple images and that too carved in a single rock. एक ही पत्थर बड़ा सा सरफेस होगा, उसके ऊपर पूरी कार्विंग की जाती है। तो इसकी एक प्रासंगिकता है, इसका एक बहुत ही महत्व आपको मिलेगा सर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि कहानी किस तरह से रहती है और ये जो स्कल्पचर आर्ट है, ये स्कल्पचर आर्ट की कहानी किस तरह से चलती है सर, ठीक है ना। तो कहानी क्या है कि भारत में बहुत सारे जो स्तूप बने, ये स्तूप के ऊपर लेटर ट्रेडिशंस के रूप में स्कल्पचर बना। कहाँ पे बनता है तो आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको से फॉर एग्जाम्पल ये स्तूप के ऊपर मैंने बताया ना तोरण, ये तोरण के ऊपर बनेगा आपको। फिर ये जो बाउंड्री वॉल्स है ना, बाउंड्री वॉल्स, इसके ऊपर आपको मिलेगा। फिर ये यहाँ पे भी एक तोरण है, this is a toran. Actually ये तोरण चार डायरेक्शंस में होते हैं, देयर आर फोर तोरण, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, सब जगह के ऊपर आपको मिल जाएंगे सर, ठीक है। और इसके ऊपर बहुत सारी डिजाइन्स थी सर, है ना। और फिर इसको उठा उठा के ये अंग्रेज लेके चले गए थे अब बाहर के देशों में, मतलब अपने देश में चले गए थे, यूरोपियंस, फ्रेंच भी कुछ कुछ लेके चले गए, पर इसमें अंग्रेज सबसे बड़े नालायक थे, तो they took maximum things to their country. खैर तो वापिस आ जाता हूँ, let me come back to this point कि मुझे रिलीफ आर्ट को आपको पढ़ाना था कि ये रिलीफ आर्ट आपको बहुत सारा चीज़ें दिखेगा सर, है ना। और रिलीफ आर्ट को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। अब आप देखिए कि ये जितना भी रिलीफ आर्ट है हमको कहाँ कहाँ देखने को मिलता रहता है, where do we see over here, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि you may have seen the wandering story tellers carrying scrolls called as the charan chitras of cloth और paper with pictures on them and pointing to the pictures as they tell the story. In fact आप समझने की कोशिश करिए कि एनसीईआरटी एक नया फोक आर्ट की आपको जानकारी देता है। हम जब छोटे हुआ करते थे, व्हेन वी वर यंग, तो हमारे गांव में बहुत सारे ऐसे कलाकार आते थे जो मूलतः से इनफैक्ट है ना कथाएं करते थे। They used to tell us the stories. और जब भी कोई स्टोरी कह रहे हो तो they will actually point out a picture with them, है ना। वो अपने साथ एक्चुअली एक पिक्चर भी दिखाते थे। मतलब ये तो खैर ये तो कोरा पेज है, पर आप मन की आंखों से देखोगे तो यहाँ पे एक पेंटिंग होगा सर, है ना। और फिर वो पेंटिंग को यूं हाईलाइट करेगा और फिर हमको स्टोरी बताएगा, फिर उसको घुमा देगा, या एक पूरा स्क्रॉल होता है इनके पास, तो स्क्रॉल होता है, तो स्क्रॉल का मतलब आप देखोगे तो पूरा का पूरा उसको खोला जाता है और यूं लंबा सा होगा और फिर वो पूरी की पूरी पेंटिंग को दिखाता रहेगा और बताएगा कि इसकी कहानी ये है, इसकी कहानी ये है। And they will speak on for almost thirty minutes और twenty minutes, whatever may be the duration of the story goes, है ना। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें दिखेगी सर, है ना। भारत में ये जो पेंटिंग की परंपरा है जिसे चरण चित्र कहते हैं, या आप पकड़ने की कोशिश करोगे तो आपको राजस्थान के अंदर ऐसे बहुत सारे बार्ड्स दिखेंगे, you will find multiple bards. Bards का मतलब है पोएट्स, जो मूल तरह से इसी का ही काम करते हैं, उसको मागध के रूप में भी पहचानते हैं सर, है ना, मागधाज या मागध कहते हैं। स्टोरी टेलर्स हुआ करते थे जो गाँवों से गाँव जाते थे और वहाँ से एक पेंटिंग बनती है, फड़ पेंटिंग कहते हैं उसको सर, है ना। समय मिले तो कभी सर्च करेगा फड़ पेंटिंग्स, राजस्थान के बहुत फेमस है। राजस्थान के जितने भी वॉर हीरोज, मतलब राजपूताना कल्चर के जितने भी राजा थे ना, उनके ऊपर से पेंटिंग्स बनते थे सर, है ना। अब यहाँ आ जाता है सर, भारत में स्कल्पचर की बहुत सारी आपको कहानी दिखेगी और ये स्कल्पचर्स मूलतः से आप देखोगे तो आपको सांची के अंदर आपको दिखते हैं। In Sanchi we find the sculptures in the form of Vessantara Jataka. याद रखेगा कि सांची के अंदर हमको एक स्कल्पचर मिला है और वो स्कल्पचर जातक कथा से आपको मिलता है सर, ठीक है। अब देखिए Jataka was actually part of the Sutta Pitaka. याद रखेगा मैंने आपको बताया था कि बुद्धिज्म की तीन किताबें हैं, विनय पिताक, सुत्त पिताक एंड अभिधम्म पिताक। अभिधम्म में बुद्ध की फिलॉसफी है, विनय में बुद्ध के नियम हैं, उनके जो संघ के नियम थे वो सब हैं, और सुत्त पिताक में बहुत सारी किताबें, उसमें जातक कथाएं मिलती हैं। उसमें जातक कथाओं का इंपॉर्टेंस है कि ये बुद्धा की स्टोरीज को दर्शाता है। तो Jataka actually highlight the story of the Buddha and other Buddhist people and others, मतलब बुद्ध के साथ जुड़े हुए, संघ के साथ जुड़े हुए बहुत सारी कहानी आपको मिलेगी सर, ठीक है। अब एक जातक कथा है जिसका नाम है वेसांतरा जातक। आपको क्वेश्चन आ जाएगा कि वेसांतरा जातक की थीम बता दीजिए, व्हाट इज द थीम, क्योंकि ये सांची के अंदर जो एक स्तूप आया हुआ है, ये स्तूप की दीवार तो प्लेन है, उसे तो अंडा कहते हैं, उसकी जो मेन वॉल है, बट उसके आजू बाजू में जो तोरण है, रेलिंग्स है, उसके ऊपर डेकोरेशन किया गया, उसमें ये कथा है, ठीक है। This is story about a generous prince gave everything to a Brahman and went on to live to the forest with his wife and children. मतलब एक राजा की कहानी है जहां राजा संसार छोड़ देता है, ब्राह्मण को सब कुछ दे देता है सर, ठीक है। As you can this, as you can see in this case, historians often try to understand the meaning of the sculpture by comparing with the textual evidence. मतलब आप देखोगे तो राजा इनफैक्ट जो चीजें कर रहा था उसके ऊपर से जो स्कल्पचर बना, वो स्कल्पचर को लिटरेचर के साथ कंपेयर किया जाता है। अच्छा कि राजा ने किया था वैसा ही यहाँ पे मूर्ति में दिखाया गया है कि नहीं दिखाया गया है, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी कहानियां दिखेगी, you will find multiple stories जो आपको सांची के अंदर से मिलेगी और इन सबको बुद्धिस्ट architecture में इंक्लूड करवाया गया सर। समझे कि नहीं समझे? Getting my point. So many things were included in the Buddhist architecture. So आप देखोगे तो एक तो स्टोरीज दिखेगी, ये स्टोरीज कहाँ से आई है? This are all part of the Jataka stories. अब आप देखिए यहाँ पे आपको प्रश्न क्या पूछा गया है, अभी ये क्वेश्चन के ऊपर मैं आऊंगा थोड़ी देर के बाद, आप पहले देख लीजिए सर, है ना, कि early Buddhist stupa art while depicting the folk motif and narratives successfully expounds the Buddhist ideals. ये बुद्ध के सिद्धांतों को भी बताता है और नैरेटिव्स को। तो क्या नैरेटिव्स के अंतर्गत जातक कथाओं के बारे में मैंने आपको बताया? आप लिख सकते हो example of the Vessantara Jataka, और आप लिख सकते हो कि in the Sanchi Stupa तो Vessantara Jataka played a very important role because we see the renunciation was done by a king. एक राजा रिनाउंसिएट कर रहा है, वो शासन छोड़ रहा है, किसको दे जा रहा है? ब्राह्मणों को दिए जा रहा है। मतलब यह है कि इस समय में भी ब्राह्मणों की सामाजिक प्रतिष्ठा और सामाजिक रूप से उनको बहुत माना जाता था। इसी के कारण राजा उनको गिफ्ट कर रहा है कि महाराज जी आप ये रख लीजिए, हम चलते हैं अपने बीवी बच्चों संग और संसार को त्याग रहे हैं। समझ में आया कि नहीं आया सर? ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता चलती है सर, है ना। इसमें और भी कहानियां हैं, आप देखोगे तो you will find multiple stories are there in the stories of the architecture of the relief art sir, है ना। जैसे आप देखोगे तो यहाँ पे हमको पता चल रही है कि एक इमेज है जहाँ पे वी सी दैट लोग स्तूप को वर्शिप कर रहे हैं। This is a stupa, अगर आप देख रहे हो यहाँ पे एक स्तूप है सर, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखने की कोशिश करोगे तो आपको बुद्ध का धम्म दिख रहा है या धम्म चक्र दिख रहा है। If you can see over here this is the Dhamma Chakra, है ना। तो इसमें आपके बुद्ध के अलग अलग जो सिंबल्स थे उसको दर्शाया गया है सर, ठीक है। या इसी को ही आप समझने की कोशिश करोगे, the people are worshipping a Bodhi tree. अगर आप मन की आंखों से देखोगे तो आपको यहाँ पे एक झाड़ दिख रहा है sir, this is a tree over here sir, है ना। मैं उसको हाईलाइट कर देता हूँ सो that आपको देखने में थोड़ी आसानी होगी सर, ठीक है। And people are actually worshipping a tree over here sir, है ना। तो बोधि ट्री का सिंबल का इंपॉर्टेंस क्या है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि बुद्ध के जो विचार है, बुद्ध के जितने भी जीवन की घटनाएं हैं, all were expounded in the form of the symbols initially, है ना। बुद्ध को पांच सिंबल के रूप में याद रखा गया। बुद्ध का जन्म हुआ था हाथी के साथ जोड़ा गया है। बुद्ध ने संसार छोड़ा तो एक गादी के रूप में, उनकी एक सीट के रूप में छोड़ा गया है। या आप देखोगे तो एट टाइम्स घोड़े के रूप में दर्शाया गया है इन द architecture. बुद्ध ने जब निर्वाण प्राप्ति की तो बोधि ट्री के साथ जोड़ा गया है। मतलब ये इमेज जो है आप समझने की कोशिश करोगे, this image shows actually the nirvana which was achieved by Buddha. ये इमेज के द्वारा architecture में स्तूप आर्ट के अंदर बुद्ध के सिद्धांत बताए गए हैं कि ये निर्वाण प्राप्ति है, क्योंकि गया में जब उनको झाड़ के नीचे बैठ के, पीपल ट्री था ना, तो पीपल ट्री के नीचे बैठ के, पीपल का जो पेड़ था उसके नीचे बैठ के उनको जो कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति हुई उसको architecture में दर्शाया गया। यहाँ पे स्तूप दर्शाया गया है, मतलब बुद्ध का मृत्यु को दर्शाया गया है सर, ठीक है। तो बुद्धिज्म की इनडायरेक्ट बातें बताई गई है। धम्म चक्र प्रवर्तन मतलब क्या है कि बुद्ध का पहला सरमन बताया गया है, क्योंकि बुद्ध ने जब पहली स्पीच दी थी उसको क्या कहा गया था, it was called as Dhamma Chakra Pravartana. धम्म के चक्र के अंदर परिवर्तन लाने जा रहे हैं बुद्धा, और बुद्ध जब धम्म के चक्र के अंदर परिवर्तन लाने जा रहे हैं, तो उसको इसके थ्रू हाईलाइट करवाया गया है सर, ठीक है ना। तो आप देखिए, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड कि कितनी सारी चीज़ें आपको यहाँ से दिखेगी। एक्चुअली यहाँ पे एम्प्टी सीट है, आप देखोगे तो एक एम्प्टी थ्रोन है। एम्प्टी थ्रोन का मतलब है कि राजा नहीं है पर राजा की गद्दी है, क्योंकि ये बुद्ध के जीवन के साथ ही जुड़ी हुई घटना है। क्योंकि बुद्ध ने जब संसार छोड़ा था तो वो गादी छोड़ के चले गए थे, है ना। वो तो वही बात थी ना कि संसारिक व्यक्ति थे, शादीशुदा थे, ब्याह हो गया था, संतान भी था, but then he left it, okay. तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, you should know all this kind of things, है ना। तो all this things were actually highlighted in the stories, ये सब स्टोरीज के अंदर आपको मिलती है। और इसी के कारण जो बुद्धा के आइडियल्स थे, समझ में आ रहा है, बुद्धिस्ट आइडियल्स थे, they were also covered in the stupa art. Stupa के architecture के अंदर और स्तूप आर्ट के अंदर बुद्ध के आइडियल्स को हाईलाइट किया गया था in the form of the narratives, in the form of the folk art. समझे कि नहीं समझे, है ना। बहुत बढ़िया है सर, ये क्वेश्चन एक्चुअली एनसीईआरटी के अंदर से सीधा सीधा आंसर हो पाता था, प्रोवाइडेड आप बुद्धिज्म को समझो, प्रोवाइडेड आप बुद्धिज्म के जो पूरी अंडरस्टैंडिंग है वो लो और स्तूप के स्ट्रक्चर को अच्छी तरह से समझ जाओ। ये 10 मार्कर का क्वेश्चन था, इट वाज 10 या 15 मार्कर था, I am not able to recall, but this was asked 2 years back, 2017-18 के आसपास उसको ये प्रश्न पूछा गया था। और इंटरेस्टिंगली ये प्रश्न UPSC ने जब पूछा तो काफ़ी सारे बच्चे वो बुद्धा के आइडियल्स को तो लिख के आए कि बोले बुद्ध के आइडियल्स को दर्शाता है। इनफैक्ट बुद्ध के आइडियल्स को कहाँ दिखाया गया है, तो मैंने आपको अभी त्रिछत्र बताया, I had just explain you त्रिछत्र। तो ये जो त्रिछत्र है ना, ये वाला सर है ना, दिस इज द त्रिछत्र, ये बुद्ध के तीन टीचिंग्स को समझाता है ना। This shows the three teachings of Buddha, the three pillars of Buddha. Buddhism के तीन पिलर्स कौन से हैं? बुद्धा, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, और तीसरा कौन सा है? संगम शरणम गच्छामि। तो ये तीनों के तीनों यहाँ से ही आपको मिल गए। All this three actually are found on this basis only, है ना। तो आपको कितनी सारी चीज़ें मिल रही है सर, है ना। तो आप समझने की कोशिश करिए कि बहुत सारी चीज़ें आपको स्तूप आर्ट के अंदर मिल जाएगी, स्टोरीज के रूप में कवर की गई है। जैसे ये है, मैंने आपको बताया, या ये धम्म चक्र है सर, फर्स्ट सरमन बुद्ध ने दिया था सर, ठीक है। तो सिंबल्स ऑफ वर्शिप के रूप में उभर के आ गए सर, ठीक है। So this is one of the reasons NCERT क्या लिखती है कि art historian said to enquire familiarity with hagiography. Hagiography का मतलब बुद्ध के जीवन के साथ उनकी फैमिली की जो ट्री है वो सब पता होनी चाहिए। To understand the Buddhist sculpture, है ना, बुद्ध की स्कल्पचर को हम समझने के लिए उनकी फैमिली की history पता होनी चाहिए। According to hagiographies the Buddha attained enlightenment under meditating a tree, है ना। मैंने बताया कि झाड़ के नीचे बैठ के बुद्ध को एक दिन कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति हो गई। इसके लिए Art Form के अंदर क्या आया, ट्री की इमेजेस को ऐड किया गया है। Within the art form what happened, the tree image was added, है ना। अभी बताया ना आपको थोड़ी देर पहले दोस्त। तो आप देखिए कितनी सारी लिंकअप हो रही है।
Many early sculptures did not show Buddha in the human form. मैंने आपको बताया कि बुद्ध की पहले मूर्तियां नहीं बनती थी। स्तूप के अंदर कभी भी बुद्ध की फिजिकल या उनकी शारीरिक कोई मूर्ति बहुत ही रेयरली दिखेगी। लेटर एडिशंस में बनी होती तो बात अलग है। They showed his presence via symbols. कौन से सिम्बॉल्स थे? There were 5 symbols. कौन से कौन से सिम्बॉल्स? एक बर्थ को लेके सिम्बॉल होगा, दूसरा आप देखोगे तो उनकी रिनाउंसिएशन को लेके सिम्बॉल होगा। रिनाउंसिएशन का मतलब क्या है कि जब उन्होंने संसार छोड़ा तब। उसके बाद तीसरा आपको दिखेगा निर्वाण प्राप्ति, निर्वाण प्राप्ति एनलाइटनमेंट। चौथा फर्स्ट सरमन, उन्होंने जब पहली स्पीच दी तब। और पांचवा परिनिर्वाण। परिनिर्वाण का मतलब क्या है? उनके मृत्यु को लेके जब घटना बनी उसका एक सिंबल होगा। मृत्यु को हमेशा जनरली स्तूप के साथ ही दर्शाया गया है। तो you will find 5 symbols. ये पांचों के रिलेटेड अलग अलग सिंबल्स दिखेंगे। अब किसी में हाथी दिखेगा, किसी में घोड़ा दिखेगा, किसी में पहिया दिखेगा। पहिया क्यों? क्योंकि चक्र, धर्म चक्र, उन्होंने पहली स्पीच दी थी। मैंने बताया था पिछले क्लास के अंदर कि पहली स्पीच के अंदर उन्होंने क्या बताया था कि मैं अब समाज का चक्र बदलने चला हूँ। I am actually changing the, uh, cycle of the life, पूरी की पूरी चक्र बदलने चल रहा हूँ सर, ठीक है ना। तो इसके लिए many sculptures did not show Buddha in the human form. अब देखिए early Buddha art, early stupa art, early art, early art में कभी भी बुद्ध आपको कैसे मिलेंगे? सिंबॉलिक रूप में दिखेंगे, है ना। तो the empty seat was meant to indicate the meditation of Buddha, the stupa was meant to represent the Mahaparinirvana. Mahaparinirvana या इसी को ही क्या कहते हैं? Death of Buddha. निर्वाण का मतलब क्या है? बोधि बनना। जब उनको गया के अंदर कैवल्य प्राप्ति हो गई थी तो इसके लिए झाड़ दर्शाया गया। झाड़ दिखाया ना अभी मैंने आपको, ये वाला ट्री सर, ठीक है। तो देखिए कि architecture में बुद्ध की रिलेटेड जो भी बातें हैं, बुद्ध के रिलेटेड जो भी, अ, विचार है, उन सबको कैद किया गया था और इन सबको बेसिकली इमेजेस के रूप में डाला गया था सर, ठीक है। Another frequently use symbol was the wheel. मैंने अभी आपको बताया कि पहिया क्यों, ये व्हील क्यों दर्शाया गया था, why this wheel? क्योंकि बुद्ध ने पहला सरमन दिया था धम्म चक्र प्रवर्तन। कहाँ पे दिया था? सारनाथ के अंदर दिया था। तो इसी के कारण हमको पता चलता है कि बुद्ध के जितने भी घटनाएं थी जीवन के साथ, उन सबको इन्होंने architecture के रूप में, सिंबल्स के रूप में हाईलाइट कराने की शुरुआत की। And this is one of the reasons we find कि many of the Buddhist images were highlighted in the form of, uh, symbols. समझे कि नहीं समझे, है ना। तो आपको पहली चीज़ तो पता होनी चाहिए कि ये कहाँ कहाँ चीज़ें चलती है और इसका क्या सिग्निफिकेंस है सर, ठीक है। एनसीईआरटी भी लिखती है कि as is obvious such sculptures can not be understood literally. For instance the tree does not stand simply for a tree but symbolises an event into the life of Buddha. अभी मैंने बताया कि आप कभी-कभी मूर्ति के अंदर जब झाड़ देखते हो तो आपको लगता है कि एक झाड़ है, ये झाड़ बेसिकली लोग यहाँ पे बहुत सारे लोग खड़े हैं झाड़ के आजू बाजू में। अरे घोचूमल, ये झाड़ सामान्य झाड़ नहीं है, ये तो गया का झाड़ है जहाँ पे बुद्ध को कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ये तो वो पीपल का पेड़ है जिसके नीचे बुद्ध को एनलाइटनमेंट हुआ था। इसके लिए बुद्धिस्ट architecture के अंदर ट्री का आपको बहुत इंपॉर्टेंस दिखेगा। In many of the monuments you will find the images of the tree which are actually getting highlighted. समझे कि नहीं समझे, है ना? तो ये सब चीज़ें आपको समझने की आवश्यकता है। You are suppose to understand all this points, और ये जितने भी पॉइंट्स आप देख रहे हो इनके बेसिस के ऊपर से आपको पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे सर, ठीक है। So in order to understand such symbol, historians have to familiarize themselves with the traditions of those who produced this works of art, है ना। तो जिन जिन लोगों ने बनाया है, जहाँ जहाँ बनाया है, उन सबको आपको समझने की आवश्यकता है सर, ठीक है। तो बुद्ध के जीवन के साथ पांच सिंबल्स है, मृत्यु से लेके जन्म तक, है ना। तो उनका बर्थ है, बर्थ जनरली आप देखोगे तो हाथी के साथ बहुत हाईलाइट किया गया है। The birth is actually highlighted by elephant. Elephant क्यों? तो एक छोटी लाइन में बता दूंगा कि उनकी मदर महादेवी को या महामाया को एक बार सपना आया था हाथी का, और हाथी के थ्रू ही बुद्ध का जन्म हुआ है, ये दर्शाया गया है। इनफैक्ट हाथी जो है ये बुद्धिस्ट architecture का बहुत इंटीग्रल पार्ट बनता है। तो जब अशोक पावर के ऊपर आएगा, when Ashok will be coming to power, तो अशोक हाथी की इमेजेस को बहुत ही वेनरेट करता है, और अशोक एक्चुअली एलिफेंट इमेजेस को बनाने की कोशिश करेगा इन द पिलर्स। तो अशोक ने जब पिलर्स बनाए ना अपने पिलर्स, तो आपने देखा होगा अशोकन पिलर्स को मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर बताया था, उसमें हाथी की बहुत प्रासंगिकता थी। अब जैसे संकीसा करके एक जगह है, आपको बताता हूँ संकीसा, समय मिले तो कभी सर्च करिए। वो संकीसा की खासियत यह है कि अशोक ने जो पिलर बनाया है ना, द पिलर ऑफ अशोक, उसके ऊपर उसने वहां पे हाथी को बिठा दिया है। So in the Sankisa pillar, Ashok had actually put out an elephant image on the top of the pillar. Pillar के ऊपर उसने हाथी की इमेज को कार्व आउट कराया है, तो वो बहुत प्र-, प्रासंगिक हो जाता है, इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। तो वैसे आपकी बर्थ के साथ जुड़ी हुई घटना है सर, है ना। उसके बाद रिनाउंसिएशन है। अब रिनाउंसिएशन का मतलब है कि बुद्ध ने संसार छोड़ दिया था, और वो जनरली घोड़े के साथ बहुत हाईलाइट किया गया है। तो इसके लिए अशोक ने कुछ पिलर्स के ऊपर घोड़े के इमेजेस बनाए। अब जैसे लुम्बिनी करके एक जगह है, या उसको रुमेंडी लिखा गया है मौर्यन इंस्क्रिप्शंस के अंदर, तो लुम्बिनी में बुद्ध का जन्म हुआ था, तो वहाँ पे अशोक ने जो पिलर बनाया था, खंबा या स्तंभ कहते हैं उसको, ये पिलर का इंपॉर्टेंस ये था कि वहाँ पे उसने, अ, घोड़े की इमेजेस डाली थी। He had put the image of the, uh, horse, वो स्कल्पचर के रूप में डाला था। क्यों? क्योंकि अशोक वांटेड कि ये जितने भी पिलर्स है इसमें बुद्धा के रिलेटेड जितनी भी घटना है उसको मैं हाईलाइट करूंगा। अब अशोक ने कुछ कुछ पिलर्स के अंदर आप देखोगे तो पिलर्स में तो नहीं, पर इमेजेस के अंदर आपको झाड़ दिखेगा। झाड़ क्या दर्शाता है? निर्वाण प्राप्ति को दर्शाता है। निर्वाण प्राप्ति क्यों? क्योंकि बेसिकली बुद्ध ने एनलाइटनमेंट हासिल की थी, झाड़ के नीचे बैठ के हासिल की थी। He had actually achieved enlightenment sitting beneath a tree and that is the very important part, है ना? समझे कि नहीं समझे? या बुद्ध का जो पहला सरमन है, the first sermon of Buddha, वो भी इसी का ही पार्ट है। इनफैक्ट फर्स्ट सरमन में ये चक्र दिखेगा या कभी-कभी आपको लायन दिखेंगे। Four lions, you will find four lions जो अशोक पिलर architecture में यूज करेगा। खैर पिलर का प्रश्न आया नहीं है, पर आपको थोड़ी देर चर्चा कर रहा हूँ। ये फोर लायंस का इंपॉर्टेंस ये है कि अशोक चाहता है कि बुद्ध ने जब अपनी पहली सरमन दी, कहाँ दी थी? सारनाथ नाम की जगह पे दी थी। ये रहा ना सारनाथ मेरे पीछे, तो सारनाथ नाम की जगह में बुद्ध ने अपनी पहली सरमन दी थी, पहली स्पीच दी थी। तो ये जो पहली सरमन या पहली स्पीच थी, इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि बुद्ध ने इसके द्वारा after doing this Buddha actually highlighted the दहाड़, मतलब उन्होंने एक शेर की तरह दहाड़ मारी थी। इसके लिए यहाँ पे चार लायंस है, या कभी-कभी आपको चक्र दिखेगा, और ये चक्र से ही फिर अशोक ने अशोक चक्र बनवाया। मतलब टोटल 24 स्पोक्स इसके अंदर ऐड किए गए हैं। ये अलग-अलग राइटियसनेस की वैल्यूज को दर्शाता है। It shows the different different righteousness जो अशोक ने आइडियलिज्म के रूप में उसको हाईलाइट किया था। और उनका मृत्यु है स्तूप के रूप में दर्शाया गया है। उसके बाद over a period of time उनकी आकृतियां बनती हैं। तो आप देखोगे तो सिंबल्स ऑफ वर्शिप बुद्ध को हाईलाइट करने के लिए स्तूप आर्ट के अंदर स्तूप के आजू बाजू की रेलिंग्स हुआ करती थी, स्तूप के तोरण हुआ करता था, स्तूप का एंट्री गेट हुआ करता था। उसमें बुद्ध के रिलेटेड बहुत सिंबल्स को हाईलाइट किया गया, पर बुद्ध की कभी ह्यूमन इमेज नहीं बनी। ह्यूमन इमेज बननी शुरू होती है after the Mahayana form of Buddhism. कल पढ़ाएंगे इसके ऊपर, tomorrow I discuss about the what is Mahayana form of Buddhism और उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। I am not going into the Mahayana Buddhism today, क्योंकि आज मुझे आपको ये स्तूप architecture को खत्म करना है। स्तूप आर्ट को खत्म करके हम लोग फाइनली कंक्लूजन की तरफ लेके जाएंगे सर, है ना। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, you should know this much things in the stupa art. अब देखिए स्तूप आर्ट में दो प्रकार की कहानियां हैं, एक तो बुद्धिस्ट आइडियल्स और बुद्धा के नैरेटिव्स जो बुद्ध के रिलेटेड जातक स्टोरीज है वो, दूसरी फोक आर्ट, कॉमन मैन के बिलीफ, सामान्य व्यक्ति भी चाहता था कि हमारी कथाएं भी इसके अंदर इंक्लूड की जाए, जो डायरेक्टली बुद्धिज्म के साथ जुड़ी हुई नहीं थी, पर वहां पे जो लोक कथाएं चल रही थी, जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस वहां पे एग्जिस्ट हो रही है, उनके ऊपर से भी architecture का बनने की शुरुआत होगी सर। गेटिंग my point? याद रखेगा कि when we see the stupa architecture, जब हम लोग स्तूप architecture को देखते हैं तो स्तूप architecture के अंदर आपको बहुत सारे पॉपुलर ट्रेडिशंस भी दिखेंगे। What do you mean by the word popular traditions my friend? मतलब ये एक फोक आर्ट का प्रकार है।
फोक आर्ट मतलब जो कॉमन मैन उस टाइम पे अपनी जो कला निर्माण कर रहा था, अपना जो विकास कर रहा था, उसको यहाँ पे architecture के अंदर इंक्लूड किया गया। और इसमें डायरेक्टली बुद्धिज्म के साथ जुड़ी कहानी नहीं भी मिलेगी सर, ठीक है। इसके लिए आपको क्वेश्चन भी क्या पूछा गया है कि अर्ली buddhist stupa आर्ट, जहां पे बुद्ध को सिंबल के रूप में बोला गया है, while depicting the folk motif, मतलब इसमें फोक मोटिव अभी हम लोग करेंगे, नैरेटिव जो जातक कथा है, successfully expound the Buddhist ideals. फिर उसके बाद इलूसिडेट कहा गया है, मतलब उसको डिटेल में एक्सप्लेन करना है। जब आप कोई भी चीज elucidate, I was elucidating a poem, I was elucidating a verse of Bhagavad Gita, समझ में आ रहा है सर, है ना। I am currently elucidating the NCERT. हाँ, चार लाइन को मैं आपको एनालिसिस करते हुए उसके पीछे की कोर थीम और फिलॉसफी पढ़ा रहा हूँ। आप में से बहुत बच्चे हमको कमेंट सेक्शन के अंदर उल्टा सुल्टा लिखते रहते हैं कि भाई इतना डिटेल में जाने की क्या आवश्यकता है। तो देखिए, UPSC की जो एग्ज़ाम है उसमें आपको डेप्थ लानी पड़ती है अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से, क्योंकि जब आप डीएम बनोगे तो आप डिसीजन मेकर बनोगे, आप एसपी बनोगे डिसीजन मेकर बनोगे। और डीएम एसपी तो पहला सीडी का पहला स्टेप है, मतलब it's a first step where you are going in the bureaucratic horizon, है ना। ऊपर आप जब जैसे जैसे जाओगे पॉलिसी लेवल काम करने हैं आप, और ये जो पॉलिसी लेवल कार्य होते हैं they are very tough and they are very important, क्योंकि उससे बहुत लोगों की जीवन बदल सकती है और जीवन खराब भी हो सकता है। उसमें आपकी थिंकिंग जो है वो बहुत ही डेप्थ में होनी चाहिए। अब जैसे एक बहुत जटिल प्रश्न अभी तक चल रहा था, मतलब अभी तो अफगानिस्तान में खैर सत्ता पलट हो गई, बट एक प्रश्न बहुत टफ चल रहा था और वो प्रश्न ये था कि क्या भारत को मिलिट्री इंटरवेंशन करना चाहिए अफगानिस्तान में, should India intervene militarily in Afghanistan sir, है ना। अभी भी लोग कह रहे हैं, there is a group of people जो अभी भी कह रहे हैं कि इंडिया को ये, तो ये चीज़ें जो है उसमें एक बहुत सारी डिस्कशंस होती है, सिक्योरिटी सेंट्रिक होती है, ट्रेड एंड कॉमर्स सेंट्रिक होती है, जियोपॉलिटिक्स सेंट्रिक होती है। तो पॉलिटिकल लीडरशिप अपना कार्य कर रही है, वो भी अपना सोच देंगे एग्जीक्यूटिव, जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है हमारी सरकार, पर bureaucracy is the core body जो सलाह देगी कि नहीं, मिनिस्टर्स को बोलेगी कि सर ये उचित रहेगा, सर एक ये सिनेरियो में ये हो सकता है। और वो अंडरस्टैंडिंग तभी आ पाएगा जब आप चीज़ों को गहराई से अलग अलग एंगल से देखोगे। तो आप जब तैयारी कर रहे हो ना एनसीईआरटी के अंदर, तो उससे आप देखिए कि आप प्रॉब्लम सॉल्वर बनोगे, आप सॉल्यूशन गिवर बनोगे। आप जब एनसीईआरटी को देख रहे हो तो इसमें तीन टॉपिक्स को उसने ऐड करके टोटल 15 मार्क का क्वेश्चन पूछा है, 2016 का प्रश्न है।
As far as I remember ये पंद्रह मार्क के अंदर उसने पूछा था, साढ़े बारह या पंद्रह मार्क में होगा सर। दस में भी आएगा तो भी कॉम्पैक्ट करके डालना बहुत मुश्किल हो जाता है। Even in the ten markers if you put this question तो it will be very tough to accommodate all this points. अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या क्या ऐड किया जा सकता है। तो पहले आप समझ तो जाइए कि कहाँ कहाँ से कहानी चल रही है सर, ठीक है। तो क्या कहानी है पॉपुलर ट्रेडिशंस में? फोक आर्ट की कहानी जो बुद्धिज्म के साथ जुड़ी हुई नहीं थी, पर वो भी स्तूप के आजू बाजू में डेकोरेशन में ऐड की गई है। कहाँ? रेलिंग्स के ऊपर ऐड की गई है, तोरण के ऊपर, मतलब एंट्री गेट के ऊपर ऐड की गई है सर, ठीक है। So other sculptures at Sanchi were perhaps not directly inspired by Buddhism. You will find beautiful women swinging from the edge of the gateway, holding on to a tree. अगर आप देख रहे हो तो इसे कहते हैं शलभंजिका। क्या कहते हैं? शलभंजिका। ये सांची के एंट्री गेटवे के अंदर आपको दिखेगी। आप में से जितने भी विद्यार्थी सांची गए हो वो ज़रा कमेंट सेक्शन में यस करिएगा। हाँ, और अगर आपने सांची का जो स्तूप का जो एंट्री है, मतलब जो तोरण कहते हैं जिसे, जस्ट अ सेकेंड मैं आपको यहाँ बताता हूँ, ये बहन जी आपको कहाँ पे लटकती हुई मिल रही है सर, ठीक है। You will find over here, somewhere over here, है ना, यहाँ पे आपको दिखेगी या यहाँ पे आपको दिखेगी, यहाँ पे दिखेगी। मतलब आप एंटर कर रहे हो ना, if you are entering into the Sanchi, मतलब स्तूप के प्रीमाइसिस में एंटर कर रहे हो, तो समवेयर इन दिस रीजन, यहाँ पे ये जो मेरी पेन है ना, यहाँ मैंने जो हाईलाइट की है, लाल डॉट की है, यहाँ पे you will find this lady who is hanging like this, वो यूँ लटक के खड़ी है। अब वो लटकने वाली लेडी का कोई बुद्धिज्म के साथ लेना लेना देना नहीं है सर, ठीक है, it's not directly related to Buddhism, but still it's part of folk tradition. क्यों? क्योंकि ये जो तोरण है ये सातवाहन डायनेस्टी ने बनाए थे। ये जो तोरण है it was not built by the Ashoka. Ashok ने सांची का स्तूप बनवाया, मैंने आपको पिछले क्लास में इसकी कहानी बता दी है। हर क्लास में मैं घुमा फिरा के स्तूप के ऊपर ही आ गया हूँ, क्योंकि बहुत लेंथी टॉपिक है बेटा। इसकी architecture की इंपॉर्टेंस है, इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, इसकी सोशल सिग्निफिकेंस है, कल्चरल सिग्निफिकेंस है। आज की तारीख में देखोगे तो बुद्धिज्म में टूरिस्ट सेंटर्स के रूप में Sanchi is a world heritage site by the way. तो कितनी सारी चीज़ें आ सकती है, देर आर मल्टीपल पॉइंट्स ना that needs to be covered. तो इन सबको आपको समझना है, इसके लिए आपको ये architecture के ऊपर जा रहा हूँ। तो ये जो लेडी है, क्या कहते हैं उनको लटकने वाली, she is known as Shalabhanjika. ये सांची में she is an example of folk traditions, वो लोक कला का प्रकार है, ठीक है। Initially scholars were bit incrude about this image which seemed to have little to do with renunciation. इसका कोई लेना देना नहीं था क्योंकि ये बहन जी यूं करके खड़ी है लटक के सर, है ना। However, after examining other literary tradition, they realized that it could be representation of what is described in the Sanskrit as Shalabhanjika. मैंने आपको बताया कि नहीं बताया सर, है ना। तो ये कीवर्ड हो गया आपके लिए दोस्त, है ना। दे विल आस्क यू कि व्हाट इज शलभंजिका, आपको पूछ देगा कि ये क्या है, इसकी टर्मिनोलॉजी याद रखिएगा बेटा, वरना गरबे हो जाएंगे, क्योंकि UPSC में प्रीलिम्स के अंदर मिनिमम दो क्वेश्चन आता है टर्मिनोलॉजी बेस्ड, और ये दो के दो एनसीईआरटी से कीवर्ड उठा के मैच द फॉलोइंग कर देता है UPSC कि इसका मीनिंग बता दीजिए ज़रा, है ना। अब हमारे से ज़्यादा बच्चे होते हैं वो तीस मार्क का होते हैं, वो बड़ी सी बड़ी रेफरेंस बुक्स लेके आएंगे, इतनी मोटी मोटी, है ना, और बोलेंगे कि सर मेरे को ये किताब पढ़नी है, sir I want to actually, है ना, रीड दिस बुक, बट मुझे इसके अंदर से पूरा UPSC पास आउट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा सर, ठीक। तो इट्स नॉट नेसेसरी कि भाई वहाँ से क्वेश्चन आएंगे, पर एनसीईआरटी से बन जाएंगे, थोड़ा याद रखिएगा सर, ठीक। According to this popular belief, this was a woman who touch caused the trees to flower and bear the fruit. लोगों का मानना था कि ये बहन जी जो भी झाड़ को टच करती है ना, उससे फूल निकल जाते हैं, उससे वो क्या है कि उससे जो फ्रूट्स है वो बाहर निकल जाते हैं, है ना। बिलीफ है ना, फोक आर्ट, मैंने आपको पहले भी बताया, फोक आर्ट का मतलब होता है लोक कला, लोगों के मानने के ऊपर की कला, समझे कि नहीं। कॉमन मैन जो सोच रहा है उसके ऊपर से architecture बन रहा है। गेटिंग माय पॉइंट, समझे कि नहीं समझे। It is likely that this was regarded as an auspicious symbol and integrated into the decoration of the stupa. Where she is kept, she is kept on the toran, है ना, तोरण के ऊपर आपको दिखेगा सर, ठीक है। The Shalbhajika motif suggests that the many people who turn to Buddhism enrich it with their own pre-Buddhist and even non-Buddhist belief, practices and ideas. मतलब बुद्ध के स्तूप के ऊपर खासियत ही ये मिलती है कि वहाँ पे बुद्ध की कहानियाँ भी मिलती है, बुद्ध के बाहर की भी कहानियाँ, non Buddhist ideas. Some of the recurrent motif in the sculpture at Sanchi were evidently derived from these traditions. There are other images as well. Sanchi की बात कर रहा है। For instance, some of the finest depictions of animals are found there. These animals include horse, monkeys and cattle. अब देखिए, and also elephants as well. Elephants why? क्योंकि it's part of Buddhism. बुद्ध के ट्रेडिशंस की कहानी आप देख रहे हो यहाँ पे सर, है ना। एलिफेंट शोज विजडम. हाथी एक ऐसी जानवर है या एक ऐसा जानवर है, हथनी आ जाएगी वरना तो मैं स्त्रीलिंग यूज करूँ। हाथी एक ऐसा जानवर है जो विजडम को दर्शाता है, वो ज्ञान को दर्शाता है, वो नॉलेज को दर्शाता है सर, ठीक है। और जब हाथी एक ज्ञान के रूप में आपको चीज़ें दर्शा रहा है तो बुद्धिज्म के अंदर वो सिंबॉलिक वे के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट सर, ठीक है। So this is one of the reasons की एलिफेंट की बात की गई यहाँ पे, ये एलिफेंट की बात की गई है सर, ठीक है। While the Jataka contains several animal stories, हाँ एलिफेंट का इंपॉर्टेंट। फिर दूसरा हॉर्स, घोड़ा क्यों? क्योंकि घोड़े के अंतर्गत अब देखिए बुद्धा की इंपॉर्टेंस है। बुद्ध जब संसार छोड़ के गए थे घोड़े पे बैठ के गए थे, कंथक करके घोड़ा था उनका, चन्ना उनका चैरिएटर था, वो रथ चलाने वाला सारथी उनका। खैर उसके बाद आपको मंकीज दिखेंगे। मंकीज का इंपॉर्टेंस क्या था sir? What is the significance of monkeys? In fact आपको एक जातक कथा दिखेगी, स्टैंडर्ड सिक्स की एनसीईआरटी याद करिएगा। वो जातक कथा में एक्चुअली एक मंकी किंग की स्टोरी है, वो कैरी वाली स्टोरी है। There is a story of mango.
Orchard which was being eaten by monkeys. और फिर एक राजा था नॉर्थ इंडिया में, वाराणसी से ऊपर, वो उसके ऊपर अटैक कर देता है सर, है ना। कैटल्स का इंपॉर्टेंस बहुत है। तो इनफैक्ट है ना, ये सब फोक मोटिव का पार्ट है। This is part of the folk motif as well, and this is also part of I can say the Jataka Kathas. ये दोनों का मिक्सचर आपको इसके अंदर से मिलेगा सर। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। While the Jataka Kathas contain several animal stories that are depicted at Sanchi, it is likely that many of these animals were carved to create lively scenes to draw viewers, है ना, लोगों को आने के लिए, बनाने के लिए, बनाने की कोशिश की गई थी। Also animals were used as symbols of human attributes. अब आप समझने की कोशिश करिए एनिमल्स का सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस। अभी मैंने आपको हाथी के बारे में बताया, दिखा क्या गया है, elephants for example were depicted to signify strength and wisdom, है ना। इनफैक्ट ये बुद्धिज्म का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप कभी जाएगा आपको लायंस दिखेंगे। सांची में एंट्री के ऊपर आपको फोर लायन दिखते हैं, मतलब एक पिलर है, you will find a pillar of Ashoka. ये अशोक के पिलर के ऊपर आपको चार हाथ, अ, शेर दिखेंगे। You will find four lions actually which are carved out on the top of the pillar sir, है ना। तो आप देखिए कि आपको लायन बता रहा हूँ सर, है ना। मन की आंखों से देखोगे आपको शेर दिखेंगे सर, मन की आंखों से देखिए ये शेर है सर, ठीक है। ये शेर के घुंघराले बाल है सर, है ना, और उसको कार्व आउट किया गया है। चौथा जो है शेर, that is actually in the background, वो पीछे चला गया है सर, है ना। पर मन की आंखों से देखोगे आपको चार लायन दिखेंगे। ये चार लायन क्या दर्शाते हैं? What does the four lion capital pillar at Sanchi highlights? ये दर्शाते हैं कि बुद्ध ने अपना जब फर्स्ट सरमन दिया था, ये फर्स्ट सरमन इनफैक्ट चारों दिशाओं में गूंजा है। It has actually gone to all the four directions. तो इसके लिए ये बताया गया है सर, है ना। Another motif is that of a woman surrounded by lotus and elephants, which seem to be sprinkling water on her as if performing an abhishek or consecration. मतलब एक ऐसी स्त्री है जिसके आजू-बाजू में आप देखोगे तो हाथी है, और हाथी के साथ साथ उसके ऊपर फूल, लोटस है, कमल है, उसकी पंखड़ियाँ गिराई जा रही है सर, ठीक है। तो आप देखने की कोशिश करोगे तो उसको गजलक्ष्मी कहा गया है। काफ़ी लोग कहते हैं कि ये कोई अभिषेक की क्रिया है काइंड ऑफ, क्योंकि राज्याभिषेक होता था, आपने देखा होगा, आ, लोग एक होली बात लेते थे, रिचुअल्स लेते थे, उसको इन्होंने हाईलाइट किया है सर, है ना, फोक आर्ट के रूप के अंदर सर। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। Well, some historians identify the figure as Maya, Buddha की मदर हुआ करती थी, the mother of Buddha. Others identify with a popular goddess called as Gajalakshmi. Gajalakshmi basically Lakshmi ji का अवतार है हाथी के साथ, है ना। Literally the goddess of the good fortune who is associated with elephants, है ना, समझे कि नहीं समझे। It is also possible that the devotees who saw this sculpture identified the figure with both Maya and Gajalakshmi. मतलब एक बुद्धिस्ट डिवोटी आया होगा, वो कहेगा कि ये जो मूर्ति है ये मूर्ति किसी और की नहीं बट ये बुद्ध के मदर की है। अगर कोई लक्ष्मी जी को मानने वाला कोई डिवोटी है, कोई यात्रालु सांची के स्तूप के पास से गुजर रहा है, तो वो कहेगा कि ये लक्ष्मी जी की फोटो है सर, ठीक है ना। Consider to the serpent which is found on several pillar. Sanchi के अंदर ही आपको एक सांप की इमेज दिखती है सर, ठीक है। And this motif seem to be derived from popular traditions. आप देखिए कि ये जो सरपंट है, सांप की इमेज है, ये भी बहुत इंटरेस्टिंगली कहानी आपको यहाँ से दिखेगी। और ये जो सरपंट है, ये जो सांप की मूर्ति है हमको देखने को मिल रही है, वो डायरेक्टली बुद्धिज्म के साथ आपको नहीं मिल रही है। We do not find कि this kind of images which were part of the Buddhist traditions. तो ये जो सांप की इमेज मिली है, the images of the snake, this is also not part of the Buddhist traditions और द जातक स्टडीज। तो this might have been the worship of the common man. अब आप देखने की कोशिश करोगे तो क्या इसको हम लोग शेषनाग कह सकते हैं? क्या इसको शेषनाग कह सकते हैं सर? ठीक है, तो सांची के अंदर आपको ये शेषनाग की इमेजेस मिल जाती है। It's an example of Sheshnag only sir, समझे कि नहीं समझे? तो आप देखने की कोशिश करिए, you try to see the whole picture, आप पूरा मैक्रो पिक्चर देखिए। तो सांची के अंदर की ही बात करेंगे और सांची के स्तूप की ही बात करेंगे तो सांची के स्तूप में आपको फोक आर्ट भी दिखता है, सांची के स्तूप में आपको बुद्धिज्म भी दिख जाता है, बुद्धा की सिंबल्स भी दिख जाते हैं, उसमें नैरेटिव्स भी दिख जाती है, जातक कथाएं भी मिल जाती है। Everything is covered under one stupa and multiple stories are there, है ना? समझे कि नहीं समझे, है ना? Interestingly, one of the modern art historians, James Ferguson, considers Sanchi to be a center of tree and serpent worship. अब देखिए, यहाँ पे किसी का मानना है कि यहाँ पे लोग मूर्ति पूजा नहीं करते थे, झाड़ की पूजा करते थे, सांप की पूजा करते थे। अब इसने ये क्यों कहा है? क्योंकि he was not aware about Buddha. Ferguson साहब ने अपना ओपिनियन दे दिया कि Sanchi was a centre of tree and serpent worship. भाई इनको कौन बताया कि भाई इतना बड़ा स्तूप है? हाँ, आप स्तूप को नहीं देख रहे हो, स्तूप के आजू बाजू में छोटी छोटी मूर्तियां मिल रही है, उसको आप हाईलाइट कर रहे हो, है ना? आप समझिए सर, है ना, you are not actually seeing the stupa. आप बोल रहे हो कि यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे आपको ये शलभंजिका दिखेगी, ये आपका फोर लायन कैपिटल है, this is the four lion capital, मैं आपको बता रहा था ना अभी थोड़ी देर पहले। ये आपके तोरण है, this is the toran one, this is the toran two, this is the toran three, और इसके पीछे एक और तोरण होगा, यहाँ से आपको दिख जाएगा। Yes, this are the four toranas, okay. एक, दो, तीन और चार, ये चारों के चारों तोरण हैं। ये टॉप व्यू है ना, आपको दिख रहा है। यहाँ पे एक एंट्री गेट है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, और ये नॉर्थ डायरेक्शन को दर्शाता है। अगर ये, क्योंकि एरो इस साइड किया है ना सर, जहाँ एरो होगा वो नॉर्थ होगा सर, तो ये नॉर्थ है, ये ईस्ट हो जाएगा सर, ये वेस्ट हो जाएगा। तो यहाँ से एंटर करोगे, you will be entering from this side, और फिर यूं प्रदक्षिणा करते हुए गोल घूमते हुए बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संगम शरणम गच्छामि करके बाहर कट लोगे सर, है ना। और जब बाहर निकल रहे होंगे तो आपको ये सब तोरण दिखेंगे। ये तोरण के ऊपर अलग अलग कहानियां दिखेगी। ये कहानियों में फोक स्टोरीज भी है, और ये कहानियों में क्या है, ये कहानियों के अंतर्गत हमको बुद्धिज्म की स्टोरीज भी दिखेगी और बुद्ध के सिद्धांत भी दिखेंगे। तो stupa, it's a very power packed stupa. आप देखोगे एक मॉन्यूमेंट के रूप में बहुत पावर पैक्ड मॉन्यूमेंट है।
और इतनी सारी चीज़ें इसके अंदर से कवर की गई है तो बात मत करिए। तो आज मैंने आपको इनफैक्ट ये फोक स्टोरीज को बताने की कोशिश की है और आपको ये दर्शाने की कोशिश की है कि ये स्तूप के ट्रेडिशंस में बहुत सारी चीज़ें ऐड होती है और इन्हीं बेसिस के ऊपर से वी कम टू नो कि बुद्धिज़्म में जो स्तूप architecture फैला वो स्तूप architecture के अंतर्गत बुद्ध को सिंबॉलिकली हाईलाइट किया गया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बुद्ध का सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन किया गया। इनफैक्ट इसके अंदर से ही हम लोग दूसरी पॉइंट ऐड कर सकते हैं कि फोक मोटिव के रूप में नॉन बुद्धिस्ट आर्ट को भी इंक्लूड किया गया। The non Buddhist art is also covered up. इसी के अंदर से हम लोग लिख सकते हैं कि इसमें जातक स्टोरीज को भी हाईलाइट किया गया। The Jataka stories have been highlighted and this is one of the reason कि stupa became one of the most power packed monuments at that time. And eventually जब स्तूप का ट्रेडिशन बहुत बढ़ा तो बुद्ध भगवान के रूप में हाईलाइट हो गए सर, है ना। तो ये थी पूरी कहानी स्तूप आर्ट की। अब इसमें ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ, I am leaving it for you. कल इसका सॉल्यूशन करवाऊंगा और फिर यहाँ से ही हम लोग चले जाएंगे मोस्ट प्रॉब्ली ये स्तूप के ऊपर। मैंने आपको बताया ना पूरे की पूरी स्तूप की कहानी क्या है। तो इसको तोरण कहते हैं, दिस इज अंडा, दिस इज हर्मिका, ये छत्र है, इसको यष्टि कहा गया है, दिस इज नोन एज यष्टि। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको इसके बारे में बताने की कोशिश की सर, ठीक है ना। इसको बेसिकली वेदिका कहते हैं, बाउंड्री वॉल को सर, है ना। ये आपका तोरण है, इसी के ऊपर आपकी सब डिज़ाइन बनी थी, over the toran the design were made, है ना। तो मल्टीपल थिंग्स वर देयर। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप दीजिएगा, please try to highlight this is the point that I was discussing, है ना। ये आप देखिए एनसीईआरटी के अंदर इसका फोटोग्राफ दिया गया है तोरण का। अब आपको समझ में आया होगा कि मैं क्या कह रहा था। ये शलभंजी का है, दिख रहा है आपको ये बहन जी? Now you can see शलभंजी का, यूं डाली पकड़ के खड़ी है सर, है ना। यहाँ पे आपको यहाँ हाथी दिख रहा होगा सर, है ना। यहाँ आप देखोगे तो कार्विंग दिख रहा है, मल्टीपल स्टोरीज है, ये कार्विंग है, ये कार्विंग है, ये कार्विंग है। इसमें मतलब बहुत सारी जातक कथाएं आपको दिखेगी सर, है ना। ऊपर एक सिंबल दिख रहा है आपको यहाँ से सर, ठीक है। नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे भी आपको हाथी दिख रहा है, समझे कि नहीं समझे। इसके ऊपर भी आपको कार्विंग दिख रही है, here also you will find the carving. तो सांची का स्तूप और बहुत सारे स्तूप आप देखोगे तो मल्टीपल, और उसमें ईस्टर्न गेटवे बहुत प्रोमिनेंट है क्योंकि this was the entry gate, समझे कि नहीं समझे, this was the entry gate, समझ में आया आपको। तो आज हम लोग क्या कर रहे हैं कि ये क्वेश्चन को आपके लिए मैं छोड़ के जा रहा हूँ, कल इसका सॉल्यूशन करवाऊंगा, आप प्रैक्टिस करिएगा। मैंने आज के क्लास के अंदर आपको पूरी की पूरी कहानी बता दी है। इनफैक्ट आप इसकी थीम देख लीजिएगा। पहले इंट्रोडक्शन में आप लिखोगे कि स्तूप का इंपॉर्टेंस क्या है, बुद्धिज्म में स्तूप का इंपॉर्टेंस क्या है। उसके बाद आप स्तूप कन्वर्शन कंस्ट्रक्शन की बात लिखोगे, स्तूप में कौन से कौन से फोक आर्ट के मोटिव आ गए। अभी हमने देखा ना सांप की आकृति है, शलभंजी का है, हाथी की इमेजेस मिलती है, जातक स्टोरीज दिखती है, बुद्धिस्ट आइडियल्स कैसे कैसे नरेट किए गए, बुद्ध को कहाँ कहाँ रिप्रेजेंट किया गया स्तूप के अंदर सर, ठीक है। और आखिर में कंक्लूजन की तरफ चले जाएंगे सर, ठीक है। तो इसको मैं कल इलूसिडेट करवाऊंगा क्योंकि ऑलरेडी आज मैंने आपको पूरी इसकी कहानी बता दी है। तो आपके लिए होमवर्क है, this is a homework, और आप है ना कमेंट सेक्शन के अंदर इसको लिखिएगा, please try to highlight in the comment section, आप टाइप कर दीजिएगा, that will be all right. और अगर आप अच्छा सा लिखोगे तो मैं आपको कल आ, इसके ऊपर आपके आंसर को हाईलाइट भी करूंगा सर, है ना। तो मैंने आपको ऑलमोस्ट स्तूप architecture को कवर करवा दिया है, कल इसके रिलेटेड कुछ चर्चा करेंगे और मोस्ट प्रॉब्ली हम लोग ये बुद्धिज़्म का जो सेकंड पार्ट है that is the schism of Buddhism, उसके ऊपर चले जाएंगे और फिर बुद्ध की इमेजेस के ऊपर और चर्चा करेंगे, महायान बुद्धिज़्म के ऊपर चर्चा करेंगे कि अब बुद्ध बुद्ध नहीं रहते, बुद्ध अब भगवान के रूप में इनफैक्ट उभर के आएंगे। और फिर जब महायान संप्रदाय का डेवलपमेंट होगा तो बुद्ध को लोग बहुत पूजा अर्चना करने की शुरुआत करेंगे सर, ठीक है। तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर इसको ज़रूर से प्रैक्टिस करिएगा। मैं आप आशा रखता हूँ कि आपको मेरे सेशंस पसंद आ रहे हैं। मैं बहुत स्लोली चल रहा हूँ, मैं बहुत ग्रेजुअली चल रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप अपना फाउंडेशन यहाँ पे बिल्टअप कर दो। तो आप जब मेरे प्लस कोर्सेज में आओगे या आप खुद से भी पढ़ोगे, मतलब से फॉर एग्जांपल आप रामचरण शर्मा पढ़ रहे हो या पूनम दलाल दहिया की किताब पढ़ रहे हो, बहुत सारे मल्टीपल ऑथर्स की बुक आती है, तो किसी की भी बुक पढ़ रहे हो तो you will be able to correlate. And क्योंकि है ना ये क्वेश्चन सीधा एनसीईआरटी से ही आया था। आप बड़ी से बड़ी किताब पढ़ोगे सर, है ना, आप एनसीईआरटी को इग्नोर कर दोगे। तो क्वेश्चन सेंट्रिक चलिए सर, मैं आपको कल प्रीवियस के क्वेश्चन भी करवाऊंगा, समय मिलता है तो मैं आपको बुद्धिज्म के रिलेटेड जो प्रीवियस के क्वेश्चन है वो भी करवा दूंगा सर, है ना, कल परसों में हम लोग ले लेंगे, let's see. ये पहले बुद्धिज्म के टॉपिक को कवर करने दो सर, ठीक है। तो आज यहाँ पे इतना ही रखते हैं, let us conclude the session today. Almost हमने एक घंटे के ऊपर दस से पंद्रह मिनट लिया है, बट I wanted कि मैं ये अच्छी तरह से आपको समझ पाऊँ। तो आप होमवर्क में ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करिएगा, please practice this question in the homework and comment section के अंदर टाइप कर दीजिएगा उसको अच्छी तरह से। तो मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूंगा अगर किसी ने अच्छा आंसर लिखा है तो। रविंद्र जनरली कमेंट्स के अंदर काफ़ी एक्टिव रहते हैं, रविंद्र कुमार है, फिर एक सुष्मिता करके एक स्टूडेंट है वो भी एक्टिव रहती है सर, ठीक है। और भी बच्चे हैं, मैं चाहता हूँ कि आप इसको प्रैक्टिस करिए अच्छी तरह से, हाईलाइट करिए, है ना, और अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करिए। इसके अलावा आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो ऑन the Unacademy platform तो then you are most welcome to attend the live classes. In fact मेरी बहुत सारी बैचेस चलती है and we have running some fantastic courses on the Unacademy. ये कोर्सेज uh, करीबन पकड़ के चलोगे तो मेरे मॉडर्न history का कोर्स ही दो महीना चलता है, ancient, medieval, art and culture, ये सबको करवाऊंगा और बहुत डेप्थ में कराऊंगा, इससे भी डेप्थ में जाएंगे क्योंकि ये तो एनसीईआरटी सेंट्रिक जा रहा हूँ, पर एनसीईआरटी के अंदर से इन्फरेंस कैसे लगाई जा सकती है वो सब मैं आपको करवा रहा हूँ सर, ठीक है। बट इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक्स है जो मैं चाहता हूँ कि आप हमारे साथ जुड़िए। इनफैक्ट आप में से जो भी विद्यार्थी मॉडर्न history के साथ जुड़ना चाहता है, they are most welcome to join us my live batch.
लाइव का फ़ायदा यही होगा कि आप मेरे साथ इंटरेक्ट कर पाओगे, और कैसी इंटरेक्शन होगी वो भी ऑडियो इंटरेक्शन होगी, मतलब आप मौखिक रूप से मेरे को क्वेश्चन पूछ पाओगे और मैं आपका तुरंत ही जो है दुविधा है उसका निवारण भी कर पाऊंगा, and I will be able to help you out in your preparation as well. दूसरा क्या है कि उसमें लाइव में इंटरेक्शन ज़्यादा होता है, तो अभी तो मैं क्या आपकी कमेंट्स के जवाब भी नहीं दे पाता एट टाइम्स, बट या I try to make sure कि आप, आ, आपके रिवर्ट करूँ, कोई क्वेरीज होगी। बाकी आप हमारे प्लस कोर्सेज के ऊपर आइए, सब्सक्रिप्शन लेते समय ये कोड को यूज़ करिएगा, गेट 10% ऑफ। इनफैक्ट कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो you can use this PNLIVE code, है ना। तो आप UPSC का, एसएससी का, बैंकिंग का, it's up to you, but UPSC में मैं पढ़ाता हूँ और फिर मेरी आपको हेल्प भी मिल जाएगी आप, अगर आप हमारे क्लासेस में ज्वाइन करेंगे तो। तो चलिए आज हम लोग कंक्लूड करते हैं सेशन को। Like, share and subscribe to this platform. I will see you in the next class. Till then keep studying, all the best, God bless you, जय हिंद।